hello students, तो welcome to K N S classes. और आज अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ हिंदी मीडियम रसायन शास्त्र का सिलेबस, जो कि अपने victory batch पे रन करेगा। अब इसके अंदर अपने पास क्या करना है, देखो एक वीडियो के अंदर एक चैप्टर की समाप्ति होगी, ठीक है, या फिर कुछ बड़े चैप्टर होंगे तो दो या तीन वीडियो आएंगे उसके, ठीक है। और ये एक आ, अपने पास टाइम टेबल के अनुसार चलेगा, जो कि अपने डिस्कॉर्ड पे है। तो जिन्होंने डिस्कॉर्ड ज्वाइन नहीं किया है वो डिस्कॉर्ड ज्वाइन कर ले, वहाँ पे अपने पास असाइनमेंट नोट्स एकदम अच्छे अच्छे लेवल के एकदम फ्री में है अवेलेबल, वहाँ पे कर रहे हैं, तो आप भी वहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, ठीक है। तो आज अपन स्टार्ट कर रहे हैं अपना अध्याय एक, जो कि है ठोस अवस्था, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने। तो यहाँ पे देखो ठोस अवस्था, ठीक है। अब ठोस अवस्था में आपको पता होगा कि इसमें अपने पास जो अवयवी कण होते हैं, ठीक है, वो एकदम पास पास में होते हैं, ठीक है। जो अवयवी कण होते हैं, अवयवी कणों का मतलब हो गया परमाणु या अणु, ठीक है, वो एक दूसरे के पास पास रहेंगे, तो ये ठीक है। अब अपने पास देखो यहाँ पे जो मेन टॉपिक है उस पे आते हैं। जैसे कि इलेवेंथ में आपने देखो पढ़ रखा होगा कि अवस्था अपने पास तीन प्रकार की होती है, ठोस, द्रव और गैस। द्रव और गैस का तो अध्ययन आप कर चुके हैं, ठीक है। तो ठोस अवस्था आपके यहाँ केमिस्ट्री में फर्स्ट चैप्टर में डाली गई है, जो कि आज अपन को पढ़नी है। इसमें सबसे पहले क्रिस्टलीय है, अक्रिस्टलीय ठोस है, ठीक है। उसके बाद आणविक ठोस हो गए, हाइड्रोजन बंध, ध्रुवीय, अध्रुवीय वगैरह, ये सारे हैं। तो ये आप है वो पढ़ लीजिएगा, नोट्स में आपको मिल जाएंगे या तो, ठीक है। तो वहाँ से आप ये स्टडी कर सकते हैं। अपन मेन टॉपिक पे आते हैं, जो कि स्टार्ट कहाँ से होता है ये चैप्टर, जहाँ से बोर्ड ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, वो अपने पास है त्रिविम, ठीक है, त्रिविमीय जालक, ठीक है, त्रिविमीय जालक। देखो तीन टॉपिक यहाँ पे आपको पढ़नी है। त्रिविमीय जालक हो गया एक, तो एक आपके पास होगा क्रिस्टलीय जालक, ठीक है, क्रिस्टलीय जालक, और यहाँ पे आपको पढ़नी है एकक कोष्ठिका। तो ये टॉपिक अपने पहले देख लेते हैं कि त्रिविमीय जालक क्या होता है, क्रिस्टलीय जालक क्या होता है और एकक कोष्ठिका क्या होती है। देखो इसको आप आराम से समझ सकते हैं। अगर मैं कोई भी मान लो ये है कि त्रिविम का मतलब क्या हो गया, थ्री डी, एक्स वाई और जेड अक्षों के अंदर हो गया, ठीक है। तो त्रिविम में अगर आप क्या करते हो कि बिंदुओं का एक व्यवस्था बना लो यहाँ पे, ठीक है, एक बिंदुओं की क्या कर लो आप, व्यवस्था बना लो। तो मैंने जैसे मान लो ये बिंदु मैं यहाँ पे रखता जा रहा हूँ, ठीक है, ये काल्पनिक बिंदु है और त्रिविम के अंदर इनको रख रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे आप है वो इनको सेट करते जाइए, ठीक है। ये इनका व्यवस्था हो गया, ठीक है। तो ऐसी व्यवस्था अपन को बिठानी है। जैसे मैंने यहाँ पे ये कुछ व्यवस्था इन बिंदुओं की बिठा दी है, ठीक है। तो बिंदुओं की त्रिविम के अंदर, बिंदुओं की त्रिविम के अंदर जो व्यवस्था अपने पास बैठती है, ठीक है, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, त्रिविमीय जालक बोलते हैं। समझ में आ गई ना बात ये? त्रिविम के अंदर बिंदुओं की एक निश्चित व्यवस्था जो बैठती है उसको अपन क्या बोलते हैं, त्रिविम जालक बोलते हैं। अब अगर इन्हीं त्रिविम जालकों के अंदर मैं क्या बना लूँ, इन बिंदुओं पे मान लो मैंने परमाणु रखने शुरू कर दिए, ठीक है, इन पे परमाणु रखने शुरू कर दिए, तो ये अपने पास क्या बन जाएगा, क्रिस्टल जालक बन जाएगा, ठीक है। अगर इन्हीं बिंदुओं पर परमाणु रख दिए जाए तो ये अपने पास क्रिस्टल जालक तैयार हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा। तो ये है। तो अगर काल्पनिक बिंदुओं का व्यवस्था है तो तो होगा अपने पास त्रिविम जालक, और अगर उन्हीं बिंदुओं पे, उन्हीं काल्पनिक बिंदुओं पर परमाणु रख दिए जाए तो वो अपने पास क्या बन जाता है, क्रिस्टल जालक बन जाता है, ठीक है। देखो ठोस अवस्था के अंदर यही होता है कि परमाणु एक दूसरे के पास पास होते हैं, ठीक है। तो अपन को उनकी व्यवस्था पढ़नी है। तो पहले तो हमने कह दिया कि एक काम करो, पहले आप बिंदुओं का एक व्यवस्था सेट कर लो और उन्हीं बिंदुओं पे जब परमाणु रखने शुरू कर दोगे तो अपने पास क्या बन जाएगा, वहाँ पे क्रिस्टल जालक बन जाएगा। तो यहाँ पे मान लो मैंने ये क्रिस्टल जालक बना लिया, ठीक है। आज का पूरा जो अपने चैप्टर है वो पूरा प्रैक्टिकल पर कराएंगे। हमारे पास एकदम इसमें क्या है कि जितने भी आपके डायग्राम वगैरह हैं उन सब के मॉडल अपने पास पड़े हैं, तो उन मॉडलों के थ्रू आपको समझाया जाएगा। तो इसमें से आपके कोई भी टॉपिक है वो वीक नहीं रहेगा, ठीक है। चाहे वो जेई हो, चाहे एडवांस हो, मेंस का एग्जाम दो, चाहे चाहे नीट का एग्जाम दो, चाहे बोर्ड के एग्जाम दो, सबके लिए पर्याप्त है, ठीक है। एकदम इन डिटेल में चलेंगे। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, देखो अब बात आती है एक कोष्टिका क्या होती है, ठीक है। देखो एक दीवार अगर अपने पास है तो वो दीवार कैसे बनती है, ईंटों की व्यवस्था से बनती है। एक ईंट हो गई, उस ईंट को बार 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 उसकी पुनरावृत्ति से क्या होती है, दीवार बनती है। ठीक वैसे ही यहाँ पे क्या होता है, अपने पास कोई एक ऐसा सबसे छोटा टुकड़ा होगा जिसको बार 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 रिपीट करने पे पुनरावृत्ति से अपने पास क्या होता है, पूरा संपूर्ण क्रिस्टल जालक तैयार हो जाता है, ठीक है। तो उसी को आप क्या बोलते हो, एक कोष्टिका बोलते हो। जैसे यहाँ पे देखिए, इनको मान लो मैंने ऐसे मिलाना शुरू कर दिया, ठीक है, इनको मैंने ऐसे मिला दिया तो ये अपने पास कुछ इस प्रकार से ये मिल गया, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। तो ये सबसे छोटा टुकड़ा है, ठीक है, ये सबसे वो छोटा टुकड़ा है जिसको बार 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 आप पुनरावृत्ति कराते जाओगे तो आपके पास संपूर्ण क्या बन जाएगा, क्रिस्टल जालक बन जाएगा। तो इसी सबसे छोटे टुकड़े को आप क्या बोलते हो, एकक कोष्टिका बोलते हो। जैसे कि अपने शरीर है, ठीक है, अपना शरीर हो गया, किसी अन्य जानवरों का अपने पास शरीर हो गया, तो उनका शरीर किससे बनता है? सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? कोशिका होती है। तो वैसे ही अपने पास क्या होता है, ठोस की सबसे छोटी इकाई, उस ठोस की संरचना की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? एकक कोष्टिका कहलाती है। इसी की बार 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 पुनरावृत्ति करते जाओ, आपके पास संपूर्ण क्रिस्टल जालक बन जाएगा। समझ में आ गई होगी बात ये। तो यही मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर केवल काल्पनिक बिंदु है तो तो त्रिविमीय जालक, अगर उन पे परमाणु रख दिए जाएं तो क्रिस्टल जालक, और इस क्रिस्टल जालक की सबसे छोटी वो इकाई जिसको बार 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 रिपीट करने पे पुनरावृत्ति से अपने पास वापस संपूर्ण क्रिस्टल जालक बन जाए, तो उसको अपन क्या बोलते हैं? एकक कोष्टिका बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ अपने पास हो गई, तो ये एकक कोष्टिका अपने पास है। अब देखो यहाँ पे एकक कोष्टिका के जो मापदंड है वो कौन से है, देखो एकक कोष्टिका के मापदंड, देखो बनाने को मैंने ऐसा बना दिया, पर ज़रूरी नहीं है कि सब ठोसों में यही मिलेगा, ठीक है। अलग अलग प्रकार की आकृतियां भी हो सकती है, तो उन आकृतियों के प्रकारों को समझाने के लिए अपन ने मापदंड बनाए, ठीक है। जैसे कि अपने पास यहाँ पे इन्होंने कहा है कि ये अपने पास एक्स एक्स है, ये वाई और ये जेड। एक्स और वाई के मध्य मान लो कौन है? अल्फा। वाई और जेड के बीच में है बीटा, और जेड और एक्स के बीच में क्या है? गामा, ठीक है। ये चीज़ हो गई। और ये लंबाई जो है वो है ए, ये लंबाई है बी, ये लंबाई है सी, ठीक है। यानी अल्फा, बीटा और गामा, ये तो क्या हो गए? एक्सों के मध्य के कोण हो गए, ठीक है, एक्सों के मध्य कोण। और ए, बी और सी ये अपने पास क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं अपने पास एक्सो की लंबाई बोल सकते हो आप, ठीक है, एक्सो की लंबाई। तो alpha, beta, gamma, A, B, C, इन छहों को अपन क्या बोलते हैं? मापदंड बोलते हैं। इन छह के अलग अलग मान पे अपने पास अलग अलग प्रकार की एक एक कोष्टिकाएं बनती है, ठीक है, जिसकी पुनरावृत्ति से संपूर्ण क्रिस्टल जालक बनता है, और क्रिस्टल जालक ही क्या बनाता है? ठोस बनाता है। तो ठोस को पढ़ने के लिए, ठोस को पढ़ने के लिए आपको सबसे पहले एक एक कोष्टिका समझ में आनी चाहिए, ठीक है, तभी आप ठोस को समझ सकते हो। भाई सबसे छोटी इकाई को समझ लो, बाकी काम तो अपने आप होता ही जाएगा। इसकी पुनरावृत्ति तो करानी है, फिर क्रिस्टल जालक बन जाएगा, फिर क्रिस्टल जालक से ठोस अवस्था तैयार हो जाएगी। समझ में आ गई ना बात ये? तो ये चीज़ हो गई अपने पास, तो ये आप ध्यान में रखोगे। देखो अपने सिलेबस में दो एकक कोष्टिकाएं हैं, एक तो है घनीय एकक कोष्टिका, ठीक है, एक तो है घनीय एकक कोष्टिका और एक अपने पास यहाँ पे आपको मिलेगी षटफलकीय एकक कोष्टिका, ठीक है। तो ये दो प्रकार की एकक कोष्टिका आपके सिलेबस में है, इन्हीं का अपन को अध्ययन करना है, ठीक है। जिसमें से मेन ये है, सबसे ज़्यादा बात किसकी होती है, घनीय एकक कोष्टिका की। षटफलकीय तो बहुत कम कम नजर आएगी आपको, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। अब घनीय एकक कोष्टिका में इन मापदंडों का मान क्या होता है, देखो अल्फा, बीटा और गामा एक दूसरे के बराबर होते हैं, जो कि नब्बे डिग्री है, ठीक है। और अपने पास ए, बी और सी ये क्या होंगे, एक दूसरे के बराबर होंगे। भाई घन बना लो ना एक सिंपल सा, ठीक है। एक घन अगर आप बनाते हो तो उसमें आप क्या देखोगे कि ये ए, ये भी ए होती है और ये भी ए होती है, यानी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों बराबर हो गई। तो यही मैंने यहाँ पे लिख दिया है। और सब कोण क्या होंगे, अल्फा बीटा एक्स वाई के बीच के सभी एंगल जो कोण होंगे, ठीक है, वो कोण कितने होंगे अपने पास, नब्बे डिग्री होंगे, ठीक है। तो ये अपने को पढ़ना था घनीय एकक कोष्टिका। आपके देखो जो कोष्टिका का जो एकदम पूरा विस्तार रूप है ना, वो किसका बताया गया है, वो देखो, वो है घनीय एकक कोष्टिका का। तो अपन को इन डिटेल में तो इसी की अध्ययन करना है, घनीय एकक कोष्टिका। तो घनीय एकक कोष्टिका का अपन डिटेल में अध्ययन करेंगे, ठीक है। घनीय एकक कोष्टिका दो प्रकार की होती है, ठीक है। एक को बोलते हैं अपने आधघनीय एकक कोष्टिका, ठीक है, आधघनीय एकक कोष्टिका। और एक अपने पास होती है केंद्रीय, ठीक है, केंद्रीय एकक कोष्टिका, ठीक है, केंद्रीय एकक कोष्टिका। तो एक तो आधघनीय हो गई, आधघनीय को वैसे सरल घनीय भी बोलते हैं, ठीक है, ये भी आप लिख सकते हो, सरल घनीय बोलते हैं। और एक होती है केंद्रीय एकक कोष्टिका। केंद्रीय एकक कोष्टिका को तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है, कितने भागों में, तीन भागों में बांटा गया है। समझ में आ गई ना बात ये, कौन कौन से वो तीन भाग है। सबसे पहले आप यहाँ पे पढ़ते हो अंत केंद्रीय एकक कोष्टिका, ठीक है, और इसको हिंदी में बोलते हैं, ये हिंदी में तो हो गया, इंग्लिश में बोलते हैं अपने पास बीसीसी, बॉडी सेंटर, ठीक है, क्यूबिक यूनिट सेल। और यहाँ पे अपने पास दूसरी जो होती है वो होती है फलक केंद्रक, ठीक है, फलक केंद्रित कोष्टिका, ठीक है, फलक केंद्रीय कोष्टिका है ये है, इसको अपन फेस सेंटर बोलते हैं, तो इसको एफसीसी नाम दिया गया, ठीक है। और अपने पास यहाँ पे रहती है जो तीसरी है वो है अंत्या, या अंत्य भी बोलते हैं, कई बार अंत्या बोलते हैं, केंद्रीय एकक कोष्टिका, ठीक है। तो ये अपने पास हो गई टोटल कोष्टिका, अपन को ये पढ़नी है। सबसे पहले आधे घनीय एकक कोष्टिका होगी, ये प्रकार बता रहा हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपको रटना है, प्रकार बता रहा हूँ मैं। तो आधे घनीय एकक कोष्टिका हो गई, फिर आपकी आती है केंद्रीय एकक कोष्टिका। ये अपने पास केंद्रीय वाली तीन प्रकार की होती है, अंत, फलक और अंत्या, ठीक है। तो ये तीन इसके प्रकार हो गए। अब इनको अपन को डिटेल में देखना है एक एक को, पर ज़्यादा आपको किसको देखना है, आद्य घनीय को, अंत्य को, फलक को, अंत्या और षटफलकीय। बस डायग्राम आपको ध्यान में रखनी है, ज़्यादा कुछ ध्यान में नहीं रखना, डिटेल में अपनी इन्हीं की ही अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो पहले आप इतना देख लीजिए, उसके बाद अपन आगे चलते हैं, ठीक है, देख लीजिए। तो अब अपने आगे चलते हैं और इसमें पढ़ेंगे कोष्ठिकाओं के प्रकार, ठीक है। अब इस ये पार्ट देखो इंपॉर्टेंट है, मेन चैप्टर अभी से स्टार्ट होगा। तो सबसे पहला है आद्यघनीय एकक कोष्ठिका, ठीक है, आद्यघनीय एकक कोष्ठिका या फिर इसी को ही आप क्या बोलते हो, सरल घनीय एकक कोष्ठिका, ठीक है, सरल घनीय एकक कोष्ठिका, एक ही बात है। तो ये चीज़ हो गई। अब मैं अगर यहाँ पे बात करूँ तो दो चीज़ें देखो ठोस अवस्था में ध्यान रखो। सबसे पहली तो कि कौन कहाँ उपस्थित है और दूसरा एक परमाणु और कितने परमाणुओं को छू रहा है, ठीक है। यानी कि आपको बस दो चीज़ें ध्यान रखनी है ठोस अवस्था में, तो लगभग पचास परसेंट ठोस अवस्था तो आपकी हो ही जाएगी यहाँ पे। बाकी है वो सातवीं आठवीं का काम है बस, ठीक है, बोधायन परिमेय वगैरह ये लगाना हो गया, तो ये है अपने पास। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो वो दो बात कौन सी है, सबसे पहली कौन कहाँ पर उपस्थित है और दूसरा आ, किसको टच कर रहा है, ठीक है, ये चीज़ हो गई। टच मतलब क्या हो गया, स्पर्श करना, तो ये चीज़ हो गई अपने पास। तो सबसे पहला मैं यही बताऊंगा कि कौन कहाँ उपस्थित है। आद्य घनीय एकक कोष्ठिका में परमाणु कहाँ कहाँ पर उपस्थित होते हैं, तो परमाणु अपने पास होते हैं कोनों पर, ठीक है, घन के कोनों पर परमाणु उपस्थित रहते हैं, ठीक है, ये आप ध्यान में रखोगे। दूसरा देखो, जैसा कि इसमें अपने पास यहाँ मॉडल में दिखाया गया है, इस मॉडल में देखो जितने भी कोने हैं, देखो ये घनीय एकक कोष्ठिका है, ठीक है, और अपने पास यहाँ पे ये देखो ये परमाणु लगे हुए हैं, तो चार तो इन कोनों पे हो गए और चार नीचे वाले कोनों पे हो गए, तो ये अपने पास क्या हो गई, आद्य घनीय एकक कोष्ठिका तैयार हो गई। ये नाभिकीय मॉडल है, समझ में आ गई ना बात, ये ये नाभिकीय मॉडल है। तो ये चीज़ हो गई। इस नाभिकीय मॉडल में ये बताया गया है, देखो परमाणु नहीं है, परमाणु मॉडल इनको नहीं बोलते, ये होते हैं नाभिक है, ये क्या है, नाभिक है, परमाणु तो पूरा होगा ऐसे, ठीक है, तो वो चीज़ हो गई। तो ये अपने पास क्या हो गया, नाभिकीय मॉडल है, जिसमें आपको बताया गया है कि ये एक घनीय को एकक कोष्ठिका है और इसमें अगर परमाणुओं को सभी कोनों पर रख दिया जाए तो ये बनती है आद्य घनीय एकक कोष्ठिका, ठीक है। दूसरा देखो, दूसरा आता है कौन किसको टच कर रहा है। तो सबसे पहला बात क्या होगी कि एक अगर आप परमाणु कोई सा भी अब उठा लो, ठीक है, वो परमाणु क्या करेगा, जिस भुजा पे उपस्थित है, ठीक है, उस भुजा के अंतिम छोर वाले परमाणुओं को, ठीक है, अंतिम छोर वाले परमाणुओं को स्पर्श करेगा, ठीक है, परमाणुओं को क्या करेगा, स्पर्श करेगा।
तो ये कुछ पॉइंट आप ध्यान में रखो। सबसे पहला क्या बोला है कि भुजा जो जिस अपने पास कोने पे परमाणु उपस्थित है, ठीक है, उसके सापेक्ष में जितनी भी भुजा होगी उसके अंतिम छोर वाले सभी परमाणुओं को वो क्या कर रहा होगा, स्पर्श कर रहा होगा। अब आप इसको समझो पहले, यानी कि ये अगर परमाणु है, ठीक है, तो ये किन किन भुजाओं पे उपस्थित रहेगा, मतलब किन किन भुजाओं के सापेक्ष में बात करनी है। एक तो ये वाली भुजा, एक ये वाली, एक ये वाली, तीन भुजा, तीन ही तो होगी ना भाई। ये एक परमाणु अगर मैंने ये लिया है तो इस परमाणु में आपको क्या दिखेगा कि ये परमाणु इस कोने पे उपस्थित है और इसके सापेक्ष तीन भुजाएं हैं, एक, दो और तीन, ठीक है। इन भुजाओं के अंतिम छोर पे कौन से परमाणु है, जैसे इस भुजा की बात कर लो तो अंतिम वाला छोर वाला परमाणु ये है, इसके सापेक्ष में अगर ये भुजा का बात करो तो इसका अंतिम छोर ये है, और ऐसे ही इस भुजा का अंतिम छोर ये है। तो ये परमाणु क्या करेगा, इन तीनों परमाणुओं को क्या करेगा, टच करेगा। समझ में आ गई ना बात ये। सबसे पहला पॉइंट तो ये हो गया कोनों पर उपस्थित है। दूसरा कौन किसको टच कर रहा है, तो कोने पे जो परमाणु होगा उसके सापेक्ष भुजा के अंतिम छोर वाले परमाणुओं को ये टच करेगा। देखो इसको समझाने के लिए ये होते हैं अपने पास परमाणु मॉडल, ठीक है, वो नाभिकीय मॉडल है, ये परमाणु है। देखो इसमें आपको एकदम क्लियरली डिफाइंड है, एकदम सही ढंग से मिलेगा। देखो ये मेरे पास आदिगणीय एकक कोष्टिका है, ठीक है, वो नाभिकीय था, ये परमाणु मॉडल होते हैं। तो ये चीज़ हो गई। अब इसमें अगर आपको मैं बताऊँ तो अगर मैं इस परमाणु को लूँ तो ये परमाणु किस किस को टच कर रहा है, ये एक तो इस परमाणु को टच कर रहा है, एक ये इस परमाणु को टच कर रहा है, ठीक है, एक आप इधर से देखोगे तो इस परमाणु को टच कर रहे हैं, तो तीन परमाणु हो गए ना भाई, एक, दो और ये तीन, ठीक है, तो इन तीन परमाणुओं को टच करेगा। हाँ, बाकी अगर आप देखो तो जो फलक विकीर्ण होगा, यानी ये ये दोनों एक दूसरे को टच नहीं करेंगे, या फिर ये वाला है, ठीक है, ये वाला जो अपने पास है ये इसको टच नहीं करेगा, ठीक है, यानी कि एकदम आप आ, ये बोल सकते हो कि अंतः जो विकर्ण होगा, ठीक है, अंतः विकर्ण यानी एकदम तिरछा विकर्ण, तो ये वाला परमाणु इसके सापेक्ष में आएगा, तो ये और ये परमाणु एक दूसरे को टच नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान में रखना है। तो ये तो हो गई कौन किसको टच करेगा और किसको नहीं करेगा, ठीक है, तो ये चीज़ हो गई। अब आओ तीसरे पॉइंट पे, ये पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं और सभी में यही बताने हैं। सबसे पहले परमाणु कहाँ उपस्थित है, दूसरा किसको टच कर रहा है, तीसरा तीसरा आता है अपने पास प्रति एकक कोष्टिका में, एकक कोष्टिका में परमाणुओं की संख्या, ठीक है, परमाणुओं की संख्या, यानी कि एक एकक कोष्टिका में कितने परमाणु आएंगे वो बात करनी है। अब कितने परमाणु आएंगे तो इसमें आप क्या देखोगे भाई, द्रव्यमान के हिसाब से देखनी है, ठीक है। कल को आप ये बोल दो कि हाँ भाई ये काम करते रहे कि आठ परमाणु आ रहे हैं और आठ अपन ने लिख दिए, नहीं ऐसा नहीं, एक एक कोष्टिका के अंदर कितने आ रहे हैं वो लिखनी है। अगर मैं आपको यहाँ पे अगर क्लियर समझा सकूँ तो ये देखो, ये वाला परमाणु देखो इसे मार्कर से बनाया हुआ है ना, इसका इतना भाग तो अंदर आ जाएगा और बाकी पूरा भाग है वो देखो इधर वाला सारा का सारा क्या है, कोष्टिका से बाहर है, तो उसको अपन को नहीं लेना, ठीक है। तो अपन को कौन सा लेना है, द्रव्यमान के हिसाब से लेना है, कितना द्रव्यमान अंदर आ रहा है उस हिसाब से परमाणु की संख्या बतानी है। इसके लिए एक छोटा सा फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है।
देखो अगर कोनों पे जो परमाणु उपस्थित होते हैं ना, ठीक है, उसका एक बटा आठवां भाग अंदर आता है, तो एन कोनों पे बटा आठ, एन का मतलब क्या हो गया, परमाणु की संख्या, तो वो परमाणु की संख्या जो कोनों पर है बटे आठ प्लस एन जो फलक पे है, ठीक है, फलक केंद्र पे जो होंगे, ठीक है, फलक केंद्र मतलब यहाँ पे इस जगह पे, तो यहाँ पे अगर होंगे तो उसका एक बटा दो भाग है वो अंदर आता है, आधा भाग अंदर आधा भाग बाहर रहता है। प्लस यहाँ पे आप लगाओगे एन भुजा पर, अगर कोई भुजा के बीच में उपस्थित है, जैसे यहाँ पर अगर उपस्थित है तो इसका क्या होता है, एक बटा चौथाई भाग अंदर आता है, ठीक है, प्लस एन केंद्रक, ठीक है, अगर कोई केंद्र परमाणु अपने आ रहा है तो उसमें क्या होता है, पूरा का पूरा भाग ये अंदर आ जाएगा। समझ में आ रही है ना भाई बात ये? तो ये चीज़ होगी भाई। अंदर अगर एक अगर परमाणु मान लो ये एक परमाणु है, ये अगर बीच में उपस्थित है तो इसका तो पूरा भाग कोष्ठिका के अंदर आएगा, तो वो तो पूरा ही उठा लिया जाएगा। यानी कोनों पर होता है उसका एक बटा आठवां भाग अंदर आता है, फलक केंद्र पर होता है तो दो, भुजा पे होता है तो चार, और केंद्र पे होता है तो एक आता है, ठीक है। तो ये अपन ने बात कर ली। अब यहाँ पे देखो एन कोनों पर, कोनों पे कितने परमाणु हैं, आठ, ये तो पता होगा ना, आठ कॉर्नर होंगे, चार ऊपर वाले चार नीचे वाले, आठ हो गए ना, तो ये चीज़ हो गई। तो कोनों पर कितने परमाणु हो गए, आठ, बट्टे कितना आ जाएगा, आठ, फलक पे कुछ नहीं है जीरो, भुजा पर भी कोई नहीं है तो जीरो, और केंद्र में भी कोई नहीं है तो जीरो। तो ये आएगा आठ बट्टा आठ कितना हो जाएगा, एक, यानी एक परमाणु क्या होगा, कोष्ठिका के अंदर आ रहा होगा, ठीक है। द्रव्यमान के हिसाब से बात करनी है आपको, तो ये चीज़ मैंने आपको बता दी। तीसरा आएगा अपने पास, तीसरी बात हो गई। चौथा अपने पास आएगा, देखो एकक कोष्ठिका की, एकक कोष्ठिका के भुजा की लंबाई, ठीक है, एवं परमाणु त्रिज्या के मध्य, त्रिज्या के मध्य संबंध, ठीक है। तो अब अपन को देखना है कि एकक कोष्ठिका की भुजा लंबाई, यानी ये वाली जो लंबाई है ये भुजा लंबाई होगी ना, तो ये चीज़ हो गई। तो भुजा लंबाई और परमाणु त्रिज्या के मध्य एक संबंध बनाना है, ठीक है। तो कैसे बनाओगे, देखो इसमें आप एक तरीका ध्यान में रखो कि वो रेखा आप चुन लो, ठीक है, वो रेखा का आप चुनाव कर लो जिसमें क्या हो रहे हैं, परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं। सबसे सिंपल है, जितने भी होंगे ना, जितनी भी कोष्ठिकाएं होंगी, अगर आपको सभी कोष्ठिका में किसी में भी आपको भुजा की लंबाई और परमाणु की त्रिज्या के मध्य कोई संबंध बनाना है तो सबसे वो आप रेखा चुन लो जिसमें क्या हो रहे हैं, परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं। जैसे कि इसमें क्या हुआ था, ये वाला परमाणु इसको टच कर रहा है, ये वाला परमाणु इसको टच कर रहा है, ये वाला परमाणु इसको टच कर रहा है, तो वो वाला अपने को यहाँ पे लेना है। जैसे कि ये देख लो, ये परमाणु इसको टच कर रहा है, तो ये वाली अपने पास क्या होंगे, रेखा उठा लेंगे। तो ये दो परमाणु मान लो अपने क्या है, एक दूसरे को टच कर रहे हैं और ये इनके केंद्र हो गए, ठीक है, ये चीज़ हो गई। तो ये केंद्र में ये देखो, ये त्रिज्या आर, ये त्रिज्या भी कितनी होगी, आर होगी, और यहाँ से लेके यहाँ तक ये कितनी हो जाएगी, इसकी भुजा लंबाई कितनी है, ए है, ठीक है। मैं मान लेता हूँ यहाँ पे भुजा लंबाई कितनी है, एक एक कोष्टिका की भुजा की लंबाई है ए और त्रिज्या कितनी है, आर है। तो ये चीज़ हो गई अपने पास, ठीक है। तो ये ए हो गई और ये आर और ये आर हो गई। अब देखो ये वाली लंबाई इस लंबाई के बराबर नहीं होगी, होगी बिल्कुल होगी। तो ए बराबर R plus R two R हो जाएगा क्या, ये लो संबंध बन गया ए और आर के मध्य, ठीक है। अब कई कहते हैं कि ये पूरा ए नहीं होगा क्या, नहीं पूरा ए नहीं होगा भाई, इतना वाला इतना ऐसे देखो ये जो कोना होगा ना, ये कोना, ठीक है, ये एकदम नाभिक पे उपस्थित होगा और बाकी सारा भाग तो देखो बाहर रह गया, ठीक है, तो उसको तो लेना ही नहीं है। तो ये इतना क्या हो जाएगा ए और ये टू आर, तो ए और टू आर क्या हो जाएंगे एक दूसरे के बराबर, तो A equal to two R हो गया। तो ये आपके पास संबंध बन गया। अगर आपको कोई पूछे यहाँ पे कि दो परमाणुओं के मध्य, दो परमाणुओं के मध्य सबसे छोटी दूरी, ठीक है, दो परमाणुओं के मध्य सबसे छोटी दूरी कौन सी होगी बताओ। सबसे छोटी दूरी अगर आपको देखनी है ना तो वो देखो जिसमें परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं, ठीक है, परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं ना, वो सबसे छोटी लंबाई होगी भाई। उससे छोटी क्या हो सकती है आप बताओ, मेरे हिसाब से तो कुछ नहीं होगी भाई। परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं वही है सबसे छोटी दूरी, उससे छोटी और फिर क्या हो सकती है, मेरे हिसाब से कुछ नहीं होगी। हो सकती है क्या, नहीं हो सकती। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो ये परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं तो इनके बीच में कितनी दूरी है, ए, तो सबसे छोटी दूरी हो गई ए। फिर आपको अगर ऐसे पूछ ले कि दो परमाणुओं के मध्य अगली छोटी दूरी, ठीक है, अगली छोटी दूरी कितनी होगी बताओ, हैं, दो परमाणुओं के मध्य बात कर रहे हैं तो सबसे छोटी दूरी तो ये हो गई जिसमें परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं। अगली छोटी होगी ये वाली, ये दोनों परमाणुओं के मध्य, ये सबसे छोटी, ये दो नंबर पे आएगी। और ये कितनी होती है, देखो ये ए है, ये ए है, तो ये कितना हो जाएगा, रूट टू ए हो जाएगा। तो अगली कितनी हो जाएगी, रूट टू ए। भाई बोधायन प्रमेय लगा दो ना, ये ए, ये ए, तो ये कितना हो जाएगा, under root A square plus A square, तो टू ए स्क्वायर, ए बाहर आ जाएगा तो रूट टू ए बचेगा ना। तो ये चीज़ हो गई। अगर आपको आगे पूछे कि दो परमाणुओं के मध्य अगली से अगली, ठीक है, अगली से अगली सबसे छोटी दूरी, या सॉरी सॉरी सबसे नहीं छोटी दूरी, तो अगली छोटी कौन सी होगी, ये परमाणु उठा लो और इस एकदम जो अब ये अंत है अपने पास जो विकिरण है ये वाला, ठीक है, ये मध्य क्या हो जाएगी, उससे अगली छोटी दूरी हो जाएगी। ये कितनी होती है, ये होती है रूट तीन ए, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। तो ये अपने दूरियों के बारे में बता दिया। अगला आपको पॉइंट डिस्कस करना है समन्वय संख्या का, ठीक है, समन्वय संख्या। तो समन्वय संख्या को देखो कैसे बताओगे आप, ध्यान रखो, जो कोनों पर उपस्थित होते हैं, ठीक है, जो कोनों पर उपस्थित होते हैं उनकी समन्वय संख्या होती है अपने पास टोटल छः, ठीक है, और जो फलक पे अपने पास उपस्थित होते हैं उनकी होती है बारह, ठीक है, और अपने पास जो केंद्र पे उपस्थित होता है उसकी होती है आठ। तो ये आप ध्यान में रखो, ये समन्वय संख्या हो गई। समन्वय संख्या का मतलब है कि एक परमाणु अन्य कितने परमाणु को टच कर रहा होगा, ठीक है, एक परमाणु और कितने परमाणुओं से घिरा हुआ है या फिर उसको कितने टच कर रहे हैं या फिर उसको कितने स्पर्श कर रहे हैं, उसको अपन क्या बोलते हैं, समन्वय संख्या बोलते हैं। जैसे कि कोनों पे अगर आप उठाओगे, ठीक है, तो जैसे मान लो ये एक्स हो गया, ये एक्स डैश, ये वाई, ये वाई डैश, ये जेड, ये जेड डैश। भाई अगर कोने पे आप उठाओगे, ठीक है, तो देखो इसको क्या कर रहा होगा, ये टच कर रहा होगा, तो एक तो ये हो गया, ठीक है, एक इसको ये टच कर रहा होगा तो दो ये हो गया, एक इसको ये टच कर रहा होगा तो तीन हो गया। अब क्या होगा, एक एक कोष्टिका एक तो होगी नहीं, बहुत सारी होगी, तो इसको क्या होगी, पास वाली जो एक एक कोष्टिका होगी वो भी टच कर रही होगी, तो कितना हो गया अपने पास चार, एक ऊपर कर रही होगी पाँच, एक मेरे तरफ छः, तो टोटल कितने हो गए अपने पास छः। समन्वय संख्या क्या होती है फिर एक एक ये अपने पास आधे घनीय की जो एक एक कोष्टिका होती है उसमें कोनों पर उपस्थित परमाणु छह परमाणुओं से घिरे होते हैं और वो उनको स्पर्श कर रहे होते हैं। फलक में बारह होती है, बताएंगे कैसे, और केंद्र पे तो आपको पता है बीच में अगर कोई उपस्थित होगा तो वो सबको टच कर रहा होगा, तो चार ऊपर वाले चार नीचे वाले आठ हो गए, ठीक है। तो ये चीज़ अपन को ध्यान में रखनी है। और अब अगर मैं यहाँ पे आपको एक बात बताऊँ, ठीक है, नेक्स्ट और लास्ट जो पॉइंट है वो आपके पास यहाँ पे आएगा, छः नंबर पे मैं लिखवाता हूँ। ये होता है अपने पास संकुलन अंश, ठीक है, संकुलन अंश। संकुलन अंश का क्या मतलब है? संकुलन अंश का मतलब है कि एक एक कोष्टिका का कितना भाग परमाणुओं से भरा हुआ है और कितना खाली है, ठीक है। ये आप किससे निकालते हो? संकुलन अंश से निकालते हो। संकुलन अंश तो आपको ये बताएगा कि एक एक कोष्टिका में कितना भाग है भरा हुआ है, ठीक है, और खाली तो फिर सौ प्रतिशत अपना होता है टोटल, ठीक है। टोटल अगर अपने आयतन ने सौ परसेंट माने, ठीक है, और उसमें से भरा हुआ जो भी है, ठीक है, उसका प्रतिशत निकाल के माइनस कर देंगे तो खाली संख्या जो खाली स्थान होगा वो आपको मिल जाएगा। तो संकुलन अंश का सूत्र क्या है, देखो संकुलन अंश का सूत्र ऐसे होता है, परमाणु की संख्या, ठीक है, परमाणु की संख्या जो आपने ये निकाली थी द्रव्यमान के हिसाब से, ठीक है, उसके गुणा में क्या हो जाएगा, परमाणु की त्रिज्या, ठीक है, क्या निकालोगे, परमाणु की त्रिज्या, सॉरी परमाणु की त्रिज्या क्या, परमाणु का आयतन, ठीक है, ये हो गया परमाणु का आयतन। और यहाँ पे अपने पास क्या हो जाएगा, कोष्टिका की ठीक है, कोष्टिका का आयतन। तो ये सूत्र बन गया अपने पास, क्या बना है, परमाणु की संख्या गुणा परमाणु का आयतन बटा कोष्टिका का आयतन, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब देखो परमाणु संख्या कितनी है अपने पास, परमाणु संख्या कितनी थी, एक, ठीक है। परमाणु का आयतन कितना होगा, परमाणु एक क्या होगा, गोला होगा, गोले का आयतन कितना होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, और बटे में कोष्टिका का आयतन, कोष्टिका घनीय कोष्टिका है तो घन का आयतन कितना होता है, भुजा का स्क्वायर, और भुजा को अपन ने क्या माना था, भुजा लंबाई को ए, तो ए का क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हो चार बटे तीन पाई आर क्यूब बटे ए और ऊपर आर, दो अलग अलग अपने पास क्या आ गए, चर पद आ गए। तो इनमें से एक को अपन को डिस्प्लेस करना होगा ना, तो अपन ने अभी देखो संबंध निकाला था, ये संबंध इसीलिए निकाला था, ए बराबर दो आर है तो दो आर, ए की जगह दो आर रख दो तो क्या हो जाएगा, दो आर का होल क्यूब हो जाएगा। तो यहाँ से कितना होगा, चार बटे तीन पाई आर क्यूब बटे क्या हो जाएगा, दो का क्यूब हो जाएगा आठ, और आर क्यूब का आर क्यूब, ये इससे कैंसिल हो गया, ठीक है। और ये हो जाएगा अपने पास चार पाई आर, ये आर तो कैंसिल हो गया ना, हाँ, तो चार पाई बटे कितना हो जाएगा, आठ गुणा तीन, और इसको ये कैंसिल कर दो तो कितना हो जाएगा दो, तो आ रहा है पाई बटे छः, ठीक है। तो पाई बटा छः आ रहा है, पाई का मान कितना होगा, देखो पाई बटा छः आ रहा है ना संकुलन अंश, ठीक है, तो पाई का मान कितना होगा तीन पॉइंट एक चार बटा छः, तो इसका आपके आंसर कितना आएगा जीरो पॉइंट फाइव टू आएगा, ठीक है। तो ये आ गया संकुलन अंश आ गया अपने पास, संकुलन अंश, ठीक है। संकुलन अंश आने के बाद अब आप क्या निकालते हो, संकुलन दक्षता निकालते हो, ठीक है। संकुलन दक्षता जो क्या होता है, देखो इसको अपन लिखते हैं पैकिंग एफिशिएंसी पीई, और ये होता है पैकिंग फ्रैक्शन होता है संकुलन अंश पीएफ, ठीक है, ये चीज़ हो गई। तो संकुलन दक्षता अपने पास पीई है, ये क्या होती है, संकुलन अंश का बस प्रतिशत निकाल लो। प्रतिशत निकालने के लिए क्या करोगे, गुणा सौ कर दो, तो ये कितना हो जाएगा अपने पास बावन प्रतिशत, ठीक है। यानी कि इस कोष्टिका का कितना भाग भरा हुआ है, बावन प्रतिशत, किससे, परमाणुओं से। और खाली स्थान अगर निकालना है जिसको अपन बोलते हैं रिक्तियाँ, ठीक है, तो रिक्तियों की प्रतिशतता कितनी आएगी, ठीक है, रिक्तियों की प्रतिशतता कितनी आएगी अपने पास, सौ में से माइनस कर दो बावन, तो कितना हो जाएगा अपने पास अड़चास, तो फोर्टी एट परसेंट अपने पास क्या होगा, खाली स्थान होगा, और अपने पास बावन प्रतिशत क्या होगा, भाग भरा हुआ होगा। समझ में आ गई होगी बात है। ऐसे ही सेम ऐसे ही अपने को क्या करना है, अंतः और फलक केंद्रक के लिए करना है, सेम ऐसे ही सबके लिए बारी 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 बात होगी। सबसे पहला परमाणु कहाँ उपस्थित है, किसको टच कर रहे हैं, ठीक है। प्रति एक कोष्टिका में परमाणुओं की संख्या द्रव्यमान के हिसाब से आएगी, ये सूत्र लगा दो डायरेक्ट, समझ में आ गई बात ये। फिर उसके बाद आप क्या करोगे, एक एक कोष्टिका की जो भुजा लंबाई और परमाणु त्रिज्या के मध्य एक संबंध बना दोगे, समझ में आ गई बात ये। जब ये आपके पास संबंध बन जाएगा तो ये संबंध आगे काम आएगा। फिर आप क्या करोगे, दो परमाणुओं के मध्य सबसे छोटी दूरी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, ऐसे बात करनी है, ठीक है। फिर आ जाएगी समन्वय संख्या। समन्वय संख्या सारों के बारे में मैंने बता ही दिया, हालांकि कोनों पे छः होते हैं, फलक पे बारह और केंद्र पे आठ होते हैं, ठीक है। ये चीज़ हो गई। उसके बाद आपको किसकी बात करनी है, संकुलन अंश की, ठीक है, जिसका होता है परमाणु संख्या गुणा परमाणु का आयतन बटा कोष्टिका का आयतन हो जाएगा। ये ऐसे आप निकाल दो टोटल तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट बावन आएगा, ठीक है। फिर संकुलन दक्षता क्या होती है, बस इसी का परसेंट होता है, ठीक है। तो इसकी प्रतिशतता निकालते हैं बस, इसी को क्या बोलते हैं, संकुलन दक्षता। संकुलन अंश की प्रतिशतता क्या कहलाती है, संकुलन दक्षता। तो गुणा सौ कर दिया तो बावन प्रतिशत आ गया। तो रिक्तियों की प्रतिशतता कितनी होगी, सौ में से माइनस कर दो, फोर्टी एट परसेंट होगी। क्लियर, ठीक है। तो पहले आप इतना इसको देखिए कि कैसे अप्रोच करना है, फिर अपना है वो आगे चलते हैं, देख लीजिए। हाँ, तो अपने अब नेक्स्ट कोष्टिका की तरफ चलेंगे। देखो दो नंबर पे, जो कि कौन सी रहेगी अपनी, अंत, ठीक है, अंत केंद्रित केंद्रित एकक कोष्टिका, ठीक है। हाँ, तो देखो इसको बॉडी सेंटर बोलते हैं इसको। हाँ, अंत केंद्रित एकक कोष्टिका। तो अंत केंद्रित एकक कोष्टिका में सबसे पहला पॉइंट वही है, पहला तो ये हो जाएगा परमाणु कहाँ उपस्थित है, ठीक है, और किस किस को टच कर रहे हैं। तो सबसे पहला तो देखो यहाँ पे परमाणु कहाँ कहाँ पर उपस्थित है, तो ये परमाणु अपने पास है कोनों पर, ठीक है, और प्लस में क्या हो जाएगा अपने पास कोष्टिका के केंद्र भाग में, कोष्टिका के कोष्टिका के अपने पास क्या है, केंद्र भाग पे रहेंगे। तो ये चीज़ हो गई। तो एक तो कोनों पर उपस्थित है, एक कोष्टिका के केंद्र पे, ठीक है। जैसे कि ये देखो, ये सारे कोनों पर उपस्थित है, नीचे भी कोने पे उपस्थित है परमाणु, और बीच में एक रहेगा। समझ में आ गया ना बात ये। तो ये चीज़ हो गई, बीच में एकदम सेंटर पे, ठीक है, एकदम केंद्र भाग में क्या होगा अपने पास एक परमाणु होगा। दूसरा अपने पास क्या होता है कि परमाणु किसको टच कर रहा है। तो सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ परमाणु किसको टच नहीं कर रहे हैं, ठीक है, कौन कौन से परमाणु एक दूसरे को नहीं छू सकते। तो देखो अपने पास जो कोनों पर उपस्थित जो परमाणु है, ठीक है, कोनों पर उपस्थित परमाणु ये एक दूसरे को नहीं छुएंगे, ठीक है, एक दूसरे को ठीक है, ये एक दूसरे को क्या नहीं करेंगे, स्पर्श नहीं करेंगे, ऐसे लिख देते हैं, स्पर्श नहीं करेंगे, यानी एक दूसरे को नहीं छुएंगे। समझ में आ गई ना बात, ये ये चीज़ है। तो कौन किसको छुएगा, तो जो केंद्र भाग का जो परमाणु है, ठीक है, जो केंद्र परमाणु है वो क्या करेगा, वो सभी कोनों पर उपस्थित परमाणुओं को स्पर्श करेगा। कोनों पर उपस्थित परमाणुओं को स्पर्श करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई, समझ में आ गई बात ये। अब देखो इसका मैं आपको बताता हूँ, ये सिंपल सा लॉजिक बताते हैं। देखो कॉर्नर वाला तो एक दूसरे को, ये तो एक दूसरे को नहीं छुएंगे, समझ में आ गई बात ये। बीच वाला है ना वो सभी कोनों को छुएगा। अब देखो इसका मैं आपको एक बढ़िया सा एक उदाहरण देते हैं। देखो जैसे आप कंफ्यूज कहाँ हो रहे हो, देखो मैं बताता हूँ, आप कंफ्यूज हो रहे हो कि कोने वाले परमाणु एक दूसरे को, आपके मन में पहले यह चल रहा होगा कि कोने वाले परमाणु एक दूसरे को छुएंगे और बीच वाला सभी को छुएगा, ठीक है। और पर मैंने क्या बता दिया कि कोनों पर उपस्थित परमाणु एक दूसरे को स्पर्श नहीं करते। अब आपके मन में ये डाउट रहेगा कि क्यों, ठीक है। तो क्यों का सीधा सा अर्थ है, देखो ये देखो ये परमाणु देख रहे कोनों वाले परमाणु है और एक दूसरे को ये स्पर्श कर रहे हैं। अगर मैंने बीच में एक परमाणु यहाँ पे रख दिया, ठीक है, और इसके ऊपर अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस ऊपर मैं क्या करता हूँ, ऊपर वाले कोनों को अगर रखता हूँ, ठीक है, तो ये देखो ये स्टेबल नहीं रहेगा। समझ में आ गई ना बात, ये ये स्टेबल नहीं रहेगा, ये देखो स्थिर नहीं रहेगा। तो ये क्या हो रहा है देखो बार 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 क्या होगा, यहाँ पे ये नीचे गिरेगा। समझ में आ गई ना बात ये। तो ये बार बार क्या करेगा अपने पास नीचे गिर जाएगा। तो ये इसका सिंपल सा लॉजिक है, इसलिए क्या होता है कोनों के परमाणु एक दूसरे को नहीं छूते हैं। तो ये चीज़ हो गई। तो थोड़ा थोड़ा क्या होता है कोनों के परमाणुओं के मध्य गैप होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, बीच में थोड़ा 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 गैप दे दिया। अब गैप देने के बाद अगर आप इसके ऊपर रखोगे ना परमाणु को, ठीक है, तो ये देखो ये परमाणु अब क्या होंगे, ये परमाणु आपके अब क्या होंगे, स्थिर रहेंगे। समझ में आ गई बात ये। तो ये चीज़ है। तो अब ये परमाणु क्या होंगे एक दूसरे को, थोड़ा सा इसकी बनावट में गड़बड़ है, ठीक है, हाँ तो देखो ये आपके जो परमाणु है ना, ये आपके परमाणु, हाँ तो देखिए ये आपके जो परमाणु है ये अब मैंने क्या कर दिया, इसको बीच में थोड़ा गैप दे दिया, ठीक है। अब गैप देने के बाद ये क्या होगा, ये स्थिर रहेगा अपने पास। समझ में आ रही ना बात ये, ये ए स्थिर रहेगा, जबकि उसमें क्या था, बीच में गैप न होने की वजह से अस्थिरता आ रही थी, तो इसलिए बीच में थोड़ा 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 क्या होता है गैप छोड़ दिया जाता है, जिससे क्या होता है परमाणु स्थिर हो जाते हैं, ठीक है। तो इस वजह से अपने पास कोने वाले परमाणु एक दूसरे को स्पर्श नहीं करते हैं। और केंद्र जो परमाणु होगा ना वो देखो वो सबको क्या होगा, सब कोनों को छू रहा होगा। तो ये इसका सिंपल सा लॉजिक है और इसी लॉजिक को आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। अब यहाँ पे अपन आगे आते हैं और इसके बारे में बात करते हैं। तो तीसरा कौन सा पॉइंट होगा बताओ अपने।
सबसे पहले परमाणु कहाँ उपस्थित है और किसको टच कर रहे हैं, और तीसरा अपने पास क्या आ जाएगा, प्रति कोष्टिका में परमाणुओं की संख्या, ठीक है, प्रति कोष्टिका में परमाणुओं की संख्या, ठीक है, और वो भी द्रव्यमान के हिसाब से निकालनी है। तो फॉर्मूला आपको बता रखा है, कोनों पर जो है उसमें बट्टे कितना जाएगा, आठ आ जाएगा, प्लस एन जो अपने पास फलक केंद्र पे है वो अपने पास कितने हो जाएंगे, बट्टे में दो हो जाएगा, और एन जो अपने पास क्या है भुजा पे है जिसको एज बोलते हैं, अपॉन में कितना जाएगा उसमें चार आ जाएगा, और जो अपने पास एकदम सेंटर पे है, ठीक है, उसके अपॉन में कितना जाएगा एक, क्योंकि वो तो पूरा का पूरा अंदर आ रहा होगा। तो इस प्रकार से देखो कोनों पर कितने परमाणु हैं, आठ बटे आठ, फलक पे एक भी नहीं है, जीरो बटा दो हो जाएगा, एज पे भी कुछ नहीं है तो जीरो बटा चार हो गया, प्लस सेंटर पे, सेंटर पे एक परमाणु है, ठीक है, तो एक बटे एक, देखो वो पूरा भाग अंदर आ रहा है ना कोष्टिका में, तो इसलिए हो गया। तो आठ से आठ कट गया एक, और ये कितना जाएगा एक, तो कितने परमाणु आ गए अपने पास, दो परमाणु आ गए। समझ में आ गई बात ये? तो ये चीज़ है। चौथा अपने पास किस बारे में बात होगी, भुजा की लंबाई, ठीक है, कोष्टिका के भुजा की लंबाई एवं परमाणु की त्रिज्या के मध्य संबंध, ठीक है, परमाणु की त्रिज्या के मध्य संबंध हो जाएगा। तो ये चीज़ हो गई। तो ये संबंध अपन को निकालना है, तो कैसे निकालोगे बताओ, हैं अभी बताया था ना कि अगर आपको संबंध निकालना है तो वो रेखा आप चूज करो जिसमें क्या हो रहे हैं, परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं या छू रहे हैं। तो कौन से टच कर रहे हैं बताओ, देखो ये कोने वाला परमाणु इसको छू रहा होगा बीच वाले को, और बीच वाला है वो उसको छू रहा होगा, यानी ये विकीर्ण पूरा ही ले लो, अंत विकीर्ण है ना वो पूरा ले लो। तो अंत विकीर्ण मैंने ये ले लिया, ठीक है। अब इस पे क्या होगा अपने पास, एक परमाणु ये है, दूसरा ये है और तीसरा परमाणु ये है, ठीक है। ये एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, टच कर रहे हैं, तो ये चीज़ होगी, ये एक दूसरे को टच कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये चीज़ है। अब देखो ये आर हो गया, ये भी आर, ये आर और ये भी आर हो गया, और यहाँ से लेके यहाँ तक ये दूरी कितनी होगी बताओ, कितनी होगी बताओ, रूट तीन ए होगी। कैसे, देखो सिंपल सा लॉजिक है, ये ए होगी ना, ये वाली दूरी है वो, ये भुजा हो गई ए, ठीक है। अब ये वाली दूरी कितनी होगी बताओ, ये वाली इधर वाली दूरी, क्योंकि मैं क्या कर रहा हूँ, एक ये यहाँ पे बोधायन प्रमेय लगाएंगे, तो ये एक तो ये अपने पास भाई एक त्रिभुज बनाना है ना, तो त्रिभुज बनाने के लिए एक भुजा तो ये हो गई, एक ये बीच वाली तिरछी हो जाएगी और ये अपने पास विकीर्ण हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई, तो ये ए हो गया, ये कितना होगा बताओ, ये वाला विकीर्ण, ये रूट दो ए होगा भाई, ये ए ये ए, तो ये कितना हो जाएगा रूट दो ए, तो ये हो गया अपने पास कितना रूट दो ए। तो ये वाला तिरछा वाला ये कितना हो जाएगा बताओ, under the root A square, इसका स्क्वायर बटा इसका स्क्वायर, तो रूट प्लस इसका स्क्वायर हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस दो ए स्क्वायर, यानी ये हो गया अंडर रूट तीन ए स्क्वायर, तो ये कितना होगा रूट तीन ए होगा। समझ में आ गई ना बात ये? तो ये कितना हो गया अपने पास रूट तीन ए, यानी रूट तीन ए चार आर के बराबर होगा। तो ये लो संबंध आ गया रूट तीन ए बराबर चार आर, ठीक है, यानी ए का मान कितना हो जाएगा? चार आर बटे रूट तीन। तो ये चीज़ हो गई आपके पास। अब अपने आगे देखो, हाँ तो अब क्या होगा, दो परमाणुओं के मध्य सबसे न्यूनतम दूरी, ठीक है, सबसे न्यूनतम दूरी कितनी होगी, देखो कितनी होगी, तो यहाँ पे अपने पास सबसे न्यूनतम दूरी कौन सी हो सकती है, जहाँ पे परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे होंगे, वही हो सकती है ना। तो ये देखो, ये दो परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं, यानी ये दूरी ले लो केंद्र से केंद्र, समझ में आ गई ना बात ये भाई, दो परमाणु टच कर सकते हैं, उससे और छोटी दूरी तो हो ही नहीं सकती भाई, परमाणु एक दूसरे के अंदर थोड़ी घुसो दोगे, तो वो चीज़ हो गई। तो यहाँ पे ये दो परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं, तो इनके मध्य अपने पास जो दूरी होगी वही सबसे न्यूनतम दूरी है। अब ये टोटल रूट तीन बटा कितना है अपने पास, रूट तीन ए है, ठीक है, तो इनके बीच की कितनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी, तो रूट तीन ए बटा दो हो जाएगी अपने पास सबसे न्यूनतम दूरी। उसके बाद अगर मैं यहाँ बात करूँ तो अगली दूरी कौन सी होगी बताओ, हम्म, अगली दूरी ए होगी, फिर उससे अगली कितनी होगी, रूट दो ए, और उससे अगली कितनी होगी, रूट तीन ए, सिंपल, ठीक है भाई, ए रूट दो ए और रूट तीन ए, यही दूरियाँ सबसे न्यूनतम आती है, ठीक है। सबसे पहले तो वो हो गई जिसमें क्या होगा अपने पास, अच्छा यहाँ की तरफ दिया रूट तीन ए बटे दो, ठीक है, तो रूट तीन ए बटे दो सबसे न्यूनतम दूरी हो गई अपने पास, क्योंकि दो परमाणु जिसको ए, देखो दो परमाणु एक दूसरे को जो टच कर रहे हैं वही सबसे न्यूनतम दूरी होती है। उसके बाद उससे अगली जब आपको पूछे तो ए आएगी, उससे अगली पूछे तो रूट दो ए आएगी, उससे अगली पूछे तो रूट तीन ए आएगी, ठीक है। देखो यहाँ पे इसके गुणांक कितने हैं, एक, रूट दो का मतलब क्या हो गया वन पॉइंट फोर वन फोर, और इसका कितना हो जाएगा one point seven three two. इन दोनों में से बड़ा कौन है, वो है, फिर छोटा ये, फिर सबसे छोटा ये, यानी कि सबसे छोटी दूरी ये होगी, फिर ये, फिर ये। समझ में आ गई होगी बात ये, ठीक है। अब अपने पास आ गया हो, देखो सबसे पहले कौन कहाँ उपस्थित है, किसको टच कर रहा है, फिर प्रतिकोष्ठिका में परमाणु की संख्या द्रव्यमान के हिसाब से लंबाई और त्रिज्या के मध्य हो गई अपने पास डिफरेंस है, और न्यूनतम दूरियां भी बात कर ली। अब आते हैं अपने पास अगले कंसेप्ट पे, ठीक है। अगला कंसेप्ट किसके बारे में रहेगा, अपने पास रहेगा संकुलन दक्षता पे और संकुलन अंश पे, ठीक है। तो संकुलन अंश निकालो इसमें, हाँ समन्वय संख्या मैं पहले बात कर चुका हूँ, इसकी कितनी होगी आठ, भाई ये वाला परमाणु ऊपर चार और नीचे चार वाले परमाणु को टच करेगा। संकुलन दक्षता का सूत्र क्या था अपने पास, परमाणु संख्या, ठीक है, कई बार इसको जड़ से दर्शाया जाता है, गुणा कितना हो जाएगा अपने पास, परमाणु का आयतन ठीक है, परमाणु का आयतन बटे में क्या हो जाएगा अपने पास, कोष्ठिका का आयतन। ठीक है, तो ये चीज़ कर लिए अपन ने। परमाणु की संख्या देखो कितने परमाणु हैं, दो, तो ये हो गया अपने पास दो गुणा परमाणु के, परमाणु का आयतन कितना होगा, आयतन निकालने के लिए आप क्या करोगे भाई, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, भाई एक गोला होता है ना परमाणु, तो उसका आयतन ये होता है। फिर कोष्ठिका का आयतन कितना होगा, ए क्यूब होगा। ठीक है, अब अपने पास ऊपर आर है नीचे ए है, तो चेंज करना पड़ेगा। तो चेंज के लिए ए का मान देखो कितना है अपने पास, हम्म ए का मान कितना है अपने पास है, चार आर बटा रूट तीन, तो चार आर बटे रूट तीन का क्या हो जाएगा, होल क्यूब हो जाएगा। तो ये यहाँ से कितना बन रहा है देखो, दो गुणा चार बटे तीन पाई आर क्यूब बटे कितना हो जाएगा, चार का क्यूब कितना होगा चौंसठ, ये हो गया आर क्यूब बटे रूट तीन ए का, रूट तीन का क्यूब कितना होगा, तीन रूट तीन हो जाएगा। अब ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, दो गुणा चार गुणा पाई आर क्यूब और गुणा में कितना हो जाएगा तीन रूट तीन बटे ये अपने पास कितना हो जाएगा तीन गुणा चौंसठ गुणा आर क्यूब, आर क्यूब से आर क्यूब कैंसिल, ठीक है, और तीन से तीन गया और चार दूनी आठ, ठीक है, तो ये एक बार ये भी नीचे आ जाएगा आठ, ठीक है भाई, ऊपर आठ हो गए नीचे चौंसठ होंगे तो आठ बच गए ना नीचे, तो ऊपर कितना बच रहा है अपने पास रूट तीन पाई बटे आठ, रूट तीन का मान रख दो एक पॉइंट सात तीन दो गुणा पाई का मान वन पॉइंट ये थ्री पॉइंट वन फोर आएगा बटे आठ हो गया, तो नियरली अपने पास कितना आएगा, ये जीरो पॉइंट अड़सठ। तो ये आ गई अपने पास क्या, संकुलन अंश आ गया। संकुलन दक्षता निकाल सकते हो ना अब, ठीक है, संकुलन दक्षता, ठीक है, जिसको अपन पैकिंग एफिशिएंसी पीई से दर्शाते हैं, क्या हो जाएगी, प्रतिशत निकालना है बस, सौ से गुणा कर दो तो ये हो जाएगा अड़सठ प्रतिशत हो जाएगा। और रिक्तियों की प्रतिशतता कितनी आएगी, हैं, रिक्तियों की प्रतिशतता आएगी, ये अड़सठ हो गया तो कितना बच गया अपने पास, आ, ये अपने पास हो गया बत्तीस, तो बत्तीस प्रतिशत रिक्तियों की प्रतिशतता आ गई, यानी बत्तीस परसेंट भाग तो खाली रहेगा इसका और अड़सठ परसेंट इसका क्या होगा, भरा हुआ रहेगा, किससे, परमाणु के द्रव्यमान से, ठीक है। तो ये अपने पास हो गए सारे कंसेप्ट, पहले आप इनको देख लीजिए, फिर अपने पास फलक केंद्रित कोष्ठिका की तरफ चलेंगे, ठीक है, तो नोट कर लीजिए। तो अब अपने आगे चलते हैं और तीसरी एकक कोष्ठिका के बारे में बात करेंगे, जो है फलक केंद्रक एकक कोष्ठिका, ठीक है, फलक केंद्रित, केंद्रक बोल दो या फिर चलो ठीक, केंद्रक एकक कोष्ठिका, ठीक है, तो इसके बारे में अपन को बात करनी है। देखो एक मिनट रुको, मार कर दूसरा लेता हूँ। देखो सबसे पहला पॉइंट क्या रहेगा कि कौन सा परमाणु कहाँ पर उपस्थित है और किसको टच कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे जो परमाणु उपस्थित होते हैं वो कहाँ कहाँ होते हैं पहले वो देख लो। परमाणु यहाँ उपस्थित होंगे एक तो कोनों पर, ठीक है, और प्लस में यहाँ पे क्या होगा अपने पास कोनों पर उपस्थित होंगे और फलक के केंद्र पे। ठीक है, तो फलक केंद्र पर उपस्थित होंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कोनों पर उपस्थित है और फलकों के एकदम केंद्र भाग पे उपस्थित है। ठीक है, दूसरा क्या हो जाएगा कि कौन से परमाणु किसको टच कर रहे हैं। तो स्पर्श करने के लिए पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कोई कौन सा परमाणु किसको टच नहीं करेगा। ठीक है, तो कोनों वाले जो परमाणु होंगे, ठीक है, कोने वाले परमाणु होंगे ये एक दूसरे को टच नहीं करेंगे। ठीक है, जैसे कि ये वाला परमाणु उसको टच नहीं करेगा, ये वाला परमाणु इसको टच नहीं करेगा, ये वाला परमाणु इसको टच नहीं करेगा, यानी कॉर्नर वाले नहीं करेंगे। फिर उसके बाद मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे कि विपरीत जो फलक होंगे, ठीक है, विपरीत फलक होंगे, तो विपरीत फलकों के परमाणु एक दूसरे को टच नहीं करेंगे। समझ में आ गई ना बात ये। जैसे कि अपने पास ये वाला अगर परमाणु है, ठीक है, तो इसके विपरीत वाला फलक ये होगा और ये वाला परमाणु होगा, तो ये दूसरे, ये और ये परमाणु, ये एक दूसरे को टच नहीं करेंगे। ठीक है, ऐसे ही अपने पास क्या हो जाएगा, ठीक है, ऐसे अपने पास क्या होगा, ये परमाणु इसको टच नहीं करेगा। तो ऐसे आपको ध्यान में रखना है। तो ये हो गया कोने वाले परमाणु एक दूसरे को टच नहीं करेंगे और विपरीत फलकों के परमाणु एक दूसरे को टच नहीं करेंगे। तो टच कौन सा करेगा, तो उसके लिए आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि अगर मैं क्या लेता हूँ, एक ही फलक, ठीक है, एक ही फलक के केंद्र परमाणु, ठीक है, केंद्र परमाणु ये आपके क्या होंगे, एक ही फलक के जो केंद्र परमाणु होंगे उसका जो अपने पास फलक के अंदर जो परमाणु होगा वो एक दूसरे को क्या करेंगे, स्पर्श करेंगे। तो ये आप ध्यान में रखेंगे। जैसे कि अपने पास यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वाला परमाणु इस परमाणु को टच नहीं करेगा, पर ये वाला परमाणु है ना वो इस परमाणु को क्या होगा, टच करेगा, यानी पास पास वाली फलकों के परमाणु एक दूसरे को स्पर्श करेंगे। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो केंद्र परमाणु होगा फलक का, वो अपने कॉर्नर वालों को क्या करेगा, टच करता हुआ आपको दिखाई देगा। ये हो गया। नेक्स्ट देखो यहाँ पे, ठीक है, तो ये चीज़ हो गई। तो अपने पास यहाँ पर हम्म तो यहाँ पर आपको क्या बताया गया है कि जो बीच में का जो केंद्र होगा ना, फलक केंद्र परमाणु, ठीक है, ये फलक केंद्र परमाणु क्या करेगा, इन सभी केंद्र परमाणुओं को क्या करेगा, टच करेगा। समझ में आ गया ना बात ये? जो केंद्र होगा ना अपने पास, जो केंद्र परमाणु, ठीक है, फलक का केंद्र परमाणु, ये सभी कोनों के परमाणुओं को छुएगा, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि एक छोड़ के एक, ठीक है, एक छोड़ के एक फलक, इनको आप क्या बोल सकते हो, आसन फलक भी बोल सकते हो, ठीक है, आसन फलक। तो आसन फलक है ना, ठीक है, उनके जो केंद्र परमाणु होंगे वो भी एक दूसरे को क्या होंगे, टच करेंगे। समझ में आ गया ना बात ये? जैसे कि ये वाला जो परमाणु होगा ये इसको टच करेगा, ये वाला परमाणु इसको टच करेगा, ये वाला परमाणु इसको टच करेगा, पर आमने सामने वालों को नहीं करेगा। समझ में आ गई ना बात ये? तो ये चीज़ हो गई अपने पास। इसको देखो मैं इस मॉडल से समझा देता हूँ आपको। हाँ, जैसे देखो ये अपने पास क्या हो गए, कोनों वाले परमाणु हो गए चार, ठीक है, और ये अपने पास फलक केंद्र परमाणु है। समझ में आ गई ना बात ये? तो ये चीज़ हो गई। तो कोने वाले एक दूसरे को नहीं छुएंगे, ठीक है, परंतु अपने पास ये वाला जो परमाणु होगा ना, ये सभी कोनों के परमाणुओं को छुएगा, ठीक है, ये चीज़ हो गई। और अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ये वाला परमाणु इस वाले परमाणु को टच करेगा, ये वाला परमाणु इसको टच करेगा, पर आमने सामने वाले परमाणु एक दूसरे को टच नहीं करेंगे। तो ये चार पॉइंट हो गए जिसमें आपको बता दिया कि कौन सा परमाणु किसको छुएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट अपने पास क्या बात हो जाएगी, प्रति कोष्टिका में परमाणु की संख्या। तो इसका सूत्र आपको डायरेक्ट बताया हुआ है, क्या होगा बताओ, कॉर्नर पे है बटे आठ हो जाएगा, ठीक है, फलक पे है उनके क्या हो जाएगा अपने पास दो, और जो अपने पास किनारों पे हो गया उसमें क्या हो जाएगा बटा चार, और एन जो अपने पास एकदम केंद्र पे होगा, सेंटर पे होगा, ठीक है, उसका क्या हो जाएगा एक भाग पूरा का पूरा अंदर आता है, इसका आठवां भाग आता है। तो एन कॉर्नर पे आठ है बटे आठ प्लस फेस पे अपने पास कितने हैं टोटल है अपने पास छः फलक होते हैं, छः फलकों के केंद्र पे रहेगा। तो यहाँ पे कितना जाएगा छः बटे दो, एज पे कुछ नहीं है जीरो, तो जीरो बटा चार, और सेंटर पे भी कुछ नहीं है तो जीरो बटे चार। तो टोटल कितने हो गए, यहाँ से ये कट गया एक प्लस तीन, यानी कितने हो गई ये चार। तो चार परमाणु है वो द्रव्यमान के हिसाब से क्या हो रहे हैं, कोष्टिका के अंदर आ रहे हैं। उसके बाद देखो नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट अपने किस पे रहेगा सबसे, ये तो अपने पास रहेगा नेक्स्ट पॉइंट, अपने तीन पॉइंट बात हो गई ना। हाँ, तो डी पॉइंट अपने पास किसके बारे में रहेगा बताओ, डी अपने पास आ जाएगा परमाणु त्रिज्या ठीक है, एवं आ, ये हो गया अपने पास भुजा लंबाई, ठीक है। तो इसके मध्य अपने पास क्या निकालना है, संबंध निकालना है। तो परमाणु त्रिज्या के मध्य और भुजा के मध्य, भुजा की लंबाई के मध्य अगर आपको क्या करना है, यहाँ पे संबंध स्थापित करना है, तो आप क्या करोगे, वो सबसे छोटी आप लंबाई चूज करो जिस पे क्या हो रहा है, अपने पास परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं। तो अभी मैंने बताया था ना कि ये वाला परमाणु इसको छुएगा, ठीक है, और ये वाला परमाणु इसको छुएगा, यानी कि फलक विकीर्ण उठा लो। तो ये मैंने क्या कर लिया, एक फलक विकीर्ण उठा लिया, ठीक है, और ये परमाणु ये ये बीच का हो गया फलक के अंदर, तो और ये दोनों क्या हो गए, एक ये केंद्र, ये अपने पास ये हो गए कोनों वाले परमाणु हो गए, ठीक है। तो ये आर होगा, ये आर, ये आर और ये भी आर, और ये अपने पास दूरी कितनी होगी बताओ, ये वाली, ठीक है, ये फलक के ये फलक विकीर्ण कितना होगा, ये होगा अपने पास रूट दो ए, भाई ये ए ये ए, तो ये कितना हो जाएगा, रूट दो ए हो जाएगा, यानी चार आर बराबर रूट दो ए और ए बराबर कितना हो जाएगा, चार आर बटा रूट दो हो जाएगा, ठीक है। फिर अपने पास किस पे बात करनी है, देखो सबसे छोटी दूरी कौन सी होगी, सबसे छोटी दूरी अपने पास वही होगी जिसमें दो परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं। अब ये दो परमाणु एक दूसरे को टच कर रहे हैं तो यहाँ पे अपने पास कितना हो जाएगा, ये रूट दो ए है तो इसका आधा कर दो तो कितना हो जाएगा, रूट दो ए बटा दो, यानी कि कितना हो गया, ए बटा रूट दो। तो सबसे छोटी दूरी ये हो गई। उसके बाद तो ये हो जाएगी अपने ए, ठीक है। तो दो नंबर की जो सबसे छोटी दूरी होगी, ठीक है, जो सबसे छोटी लंबाई होगी वो कितनी होगी, ए होगी। उसके बाद तो आपको बताइए रूट दो ए रूट तीन ए, ये हो जाएगा। समझ में आ गई बात ये, ठीक है। अब अपने आगे चलते हैं और ई के अंदर अपन अब क्या पढ़ते हैं, संकुलन अंश, ठीक है। तो संकुलन अंश में अपने को क्या है, देखो एकदम सिंपल है ये चीज़ तो भाई, पैकिंग फ्रैक्शन या संकुलन अंश क्या होगा, परमाणु की संख्या गुणा एक परमाणु का आयतन, आयतन कितना हो जाएगा, चार बटा तीन पाई आर क्यूब हो जाएगा, ठीक है। और बट्टे में अपन क्या रखेंगे, पूरी एक कोष्टिका का आयतन जो कि कितना होगा, ए क्यूब होगा, ठीक है। ए यहाँ पे भुजा की लंबाई है, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, चार इंटू चार पाई आर क्यूब बटा तीन, और ए की जगह पे आप ये फॉर्मूला पुट कर दो, A equal to four R upon root two आ गया ना, क्योंकि अपन को एक चीज़ पे अड़े रहना पड़ेगा भाई, या तो ए पे रहो या तो आर पे रहो। तो यहाँ से अपने पास कितना हो जाएगा बताओ, चार गुणा चार पाई आर क्यूब बटे तीन, चार का क्यूब चौंसठ, आर क्यूब बटे दो रूट दो। अब इसको मल्टीप्लाई करा दो तो कितना हो जाएगा, चार गुणा चार पाई आर क्यूब गुणा में ये अपने पास ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा, दो रूट दो बटे, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, चौंसठ गुणा ये हो जाएगा तीन आर क्यूब, आर क्यूब से आर क्यूब कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, फोर इंटू टू ये अपने पास आठ बार जाएगा, ये हो जाएगा दो, यानी कितना आ रहा है रूट दो पाई बट्टे कितना आ रहा है रूट दो पाई, ठीक है, और नीचे कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। अब पाई रूट दो की वैल्यू कितनी होगी, one point four one four, और पाई की value three point one four upon कितना हो जाएगा, सिक्स, तो ये नियरली आपका आएगा जीरो पॉइंट सेवन फोर आएगा, ठीक है। और ये आ गया तो अब आप क्या निकाल सकते हो, पैकिंग एफिशिएंसी यानी संकुलन दक्षता। संकुलन दक्षता क्या होगी, इसमें गुणा सौ कर दो, ठीक है, जो आपकी संकुलन अंश आई है जीरो पॉइंट चौहत्तर, इसको आप क्या करो सौ से गुणा कर दो, तो ये हो जाएगी सेवेंटी फोर परसेंट हो जाएगी, ठीक है। और रिक्ति का अगर पूछता है तो रिक्ति का कितना हो जाएगा बताओ, हम्म, सौ में से माइनस कर दो तो कितना ये बच गया, छब्बीस प्रतिशत बच गया, यानी कि चौहत्तर प्रतिशत तो ये क्या है अपने पास है भरा हुआ रहेगा, किससे, परमाणु के द्रव्यमान से, और छब्बीस परसेंट खाली रहेगा। समझ में आ गई ना बात ये, तो ये अपने पास हो गया। अब देखो आपके दो एकक कोष्टिकाएँ और बच गई, जैसे कि एक नॉर्मल इसके बारे में ध्यान रखना, देखो एक तो है आपके पास षटकोणीय बोल दिया, षटफलकीय एकक कोष्टिका, ठीक है, इसको अपन ऐसे ड्रॉ करते हैं, ये चीज़ हो गई, ये इसको यहाँ से ऐसे मिला दो, ये ऐसे, और यहाँ पे अपने पास ऐसे आएगा, और कोनों पे अपने पास क्या होंगे, परमाणु होंगे। समझ में आ गई ना बात ये, तो ये चीज़ हो गई। तो कोनों पे सभी जगह क्या है कि एक एक परमाणु लगा दो, और यहाँ पे अपने पास क्या हो जाएंगे, फलक के एकदम बीचों बीच यहाँ पे परमाणु रहेंगे। पहले तो कोनों पे लगा दो, ठीक है, और फिर एकदम इनके बीचों बीच में लगा दो, और तीन अपने पास क्या हो जाएंगे, एकदम केंद्र में रहेंगे। तो ये चीज़ हो गई, समझ में आ गई ना बात ये। तो यहाँ से अपने पास टोटल कितने परमाणु हो जाएंगे बताओ, अगर परमाणु निकालने के लिए बोले कोनों पे कितने हैं, छः ये और छः नीचे बारह, ठीक है, एक का कितना होता है अपने पास यहाँ एक बटा छः आएगा। अब कोनों पे अगर घनिया होता है ना तो, तो एक बटा आठ आता है, और जबकि अपने पास आ, ये होता है षटकोणीय, ठीक है, या फिर षटफलकीय होता है, तो यहाँ पे अपन क्या करते हैं गुणा एक बटा छः, एक बटा छठा भाग इसके अंदर आएगा, बाकी भाग है वो क्या होगा बाहर की तरफ रहेगा। समझ में आ गई ना बात ये, तो ये चीज़ हो गई। अब क्या है यहाँ पे दो परमाणु ये रह गए, और इसका क्या होता है एक बटा दो भाग आएगा, और तीन परमाणु है वो पूरे के पूरे अंदर आएंगे, तो तीन गुणा एक हो गया। तो यहाँ से कितना हो गया बताओ, ये ये कट गया दो, ये कट गया एक हो जाएगा, तो दो और एक तीन, तीन और तीन छः, तो टोटल छः इसकी समन्वय संख्या आती है। इस वजह से इसको अपन षटफलकीय या षटकोणीय अपने पास एक कोष्टिका बोलते हैं। और एक अपने पास रह गया अंत्या, ठीक है, तो अंत्य के अंदर अपने पास क्या होगा यहाँ पे बताओ, ठीक है, अंत्य के अंदर अपने पास एक तो सभी कोणों पे परमाणु होंगे, ठीक है, और कोणों पे परमाणु होंगे, और एक फलक और उसके विपरीत फलक पे क्या होता है अपने पास ये परमाणु रहेंगे। समझ में आ गया, यानी कि कोणों पे परमाणु होंगे और एक फलक पे बीचों बीच और एकदम जस्ट उसके अपोजिट वाले पे होगा। तो टोटल कितने हो गए आठ गुणा एक बटे आठ प्लस ये कितने हो गए अपने पास दो हो गए, जिसका एक बटा दो भाग आएगा। तो यहाँ से कितना आ गया इसका समन्वय संख्या दो आ गई। ये आपके पूरक है, हालांकि कोई ज़रूरी नहीं है इनको आप करके जाएं, पर षटकोणीय को एकदम ध्यान से देख लेना। इसमें क्या होती है, छः अपने पास आती है, छः अपने पास यहाँ पे क्या है कि प्रति कोष्टिका में परमाणु की संख्या आएगी और यहाँ पे दो आएगा, ठीक है। तो पहले आप इनको देख लीजिए, उसके बाद अपन निविड़ संकुलन की तरफ चलते हैं। तो उतार लीजिए।
तो अब अपने आगे चलते हैं और पढ़ते हैं निविड़ संकुलन के बारे में, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपके, और बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग भी होता है, ठीक है। तो निविड़ संकुलन, देखो निविड़ संकुलन होता क्या है, वैसे इसको इंग्लिश में बोलते हैं पैकिंग, ठीक है, क्लोज पैकिंग। पैकिंग का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को पैक कर देना, ठीक है, वैसा ही कुछ यहाँ पे है। देखो निविड़ संकुलन के दौरान अपन क्या करते हैं, दो चीज़ों का ध्यान रखना होता है इसमें कि जो अंतरा परमाण्विक जो बल है, ठीक है, जो आकर्षण बल है, कौन सा बल होता है, ये आकर्षण होता है। तो ये जो आकर्षण बल है ना, ये क्या होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और अंतरा परमाण्विक जो दूरी है, ठीक है, अंतरा परमाण्विक जो दूरी है यानी परमाणुओं के मध्य की दूरी, ये अपने पास क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। भाई एक बढ़िया पैकिंग कब कहलाएगी परमाणुओं की, जब परमाणु के क्या होंगे, एक परमाणु दूसरे परमाणु को जब क्या होगा, बहुत जोर से आकर्षित करेगा, ठीक है, तब वो एक दूसरे के पास चिपक जाएंगे, ठीक है। अब ऐसे तो चिपकेंगे नहीं, बल भी होगी, ठीक है, तो वहाँ पे वो बल क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए और दूरी कम से कम होनी चाहिए, तो वो अपने पास क्या हो जाएगी, बढ़िया निविड़ संकुलन बन जाएगा। समझ में आ गई बात ये। अब देखो अपने पास निविड़ संकुलन होते हैं ना, वो तीन प्रकार के हैं, ठीक है। निविड़ संकुलन अपने पास तीन प्रकार के हैं, वो कौन से तीन प्रकार है, देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो वो तीन, सबसे पहला तो आता है अपने पास एक विमीय, एक विमीय, एक विमीय निविड़ संकुलन, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई एक विमीय निविड़ संकुलन यानी वन डी, ठीक है। इसके अंदर आपको क्या करना होता है कि किसी भी एक एक्स पे, या तो एक्स पे या वाई पे या जेड पे, किसी एक पे, ठीक है, एक्स वाई या फिर जेड, किसी भी एक एक्स पे आपको क्या करनी होती है, परमाणु अरेंज करनी होते हैं। और ये होते हैं अपने पास दूसरी होती है द्विविमीय, ठीक है। अब द्विविमीय जो निविड़ संकुलन होता है उसके अंदर क्या होता है अपने पास कि परमाणुओं की व्यवस्था अपन एक्स और वाई या फिर वाई जेड या जेड एक्स, ठीक है, इनमें अपन क्या करते हैं, इनकी व्यवस्था को बिठाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई अपने पास। अब ये दो प्रकार के होते हैं अपने पास, एक तो होता है अपने पास द्विविमीय वर्ग निविड़ संकुलन, ठीक है, निविड़ संकुलन, ये एक बार प्रकार की बात कर रहे हैं, अभी समझाएंगे क्या होते हैं। और द्विविमीय षटकोणीय निविड़ संकुलन, ठीक है। तो ये अपने पास हो गए टोटल दो, ठीक है। तो द्विविमीय के दो प्रकार हो गए, द्विविमीय वर्ग निविड़ संकुलन और द्विविमीय षटकोणीय निविड़ संकुलन हो गया, ठीक है। और तीसरा क्या हो जाएगा अपने पास, त्रिविमीय निविड़ संकुलन, ठीक है। और ये होता है अपने पास तीन प्रकार से, एक तो होता है अपने पास थ्री डी, ठीक है, त्रिविमीय को मैं थ्री डी बोल रहा हूँ, ठीक है, यानी कि इसके अंदर एक्स, वाई और जेड तीनों एक्सों के अंदर क्या होंगे, परमाणुओं की व्यवस्था अपन बिठाएंगे, ठीक है। एक मिनट मार्क कर दूसरा लेते हैं, देखो, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ हो गई, और एक अपने पास क्या होगा यहाँ पे, देखो पहला होगा थ्री डी, या फिर चलो इसको आपके हिंदी में लिख देते हैं, ज़्यादा बढ़िया रहेगा, त्रिविमीय वर्ग निविड़ संकुलन, ठीक है, निविड़ संकुलन। एक आपके पास यहाँ पे हो जाएगा त्रिविमीय षटकोणीय निविड़ संकुलन, ठीक है। और एक जो सबसे आखिर में रहेगा वो कौन सा है, देखो वो हो जाएगा अपने पास त्रिविमीय घनीय निविड़ संकुलन। ये चीज़ समझ में आ गई। तो ये है अपने पास, इसको अपन क्या बोलते हैं, एच सी पी बोलते हैं, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग। और ये अपने पास होती है सी सी पी, ठीक है, क्यूबिक क्लोज पैकिंग। तो ये अपने पास हो गया पूरा ये बायोडाटा कि निविड़ संकुलन का मतलब है बल ज़्यादा से ज़्यादा और दूरी कम से कम, ठीक है। और निविड़ संकुलन के प्रकार कितने हो जाएंगे, तीन, एक विमीय, द्विविमीय और त्रिविमीय, ठीक है। एक विमीय के अंदर या तो एक्स में या वाई में या जेड में, किसी तीन में से किसी एक के अंदर अपन क्या करेंगे, परमाणु की व्यवस्था बिठाएंगे। द्विविमीय के अंदर अपने पास क्या होगा, एक्स या वाई, वाई या जेड या जेड एक्स, किसी भी एक के अंदर अपन क्या करेंगे, परमाणु की व्यवस्था बिठाएंगे। दो प्रकार का है, द्विविमीय वर्ग निविड़ और द्विविमीय षटकोणीय, और त्रिविमीय भी तीन प्रकार के हैं, वर्ग, षटकोणीय और घनीय। समझ में आ गई बात ये। अब वन बाई वन देखो पढ़ते हैं इनको। एक विमीय निविड़ संकुलन, ठीक है, जिसमें किसी एक एक्स पे परमाणुओं की व्यवस्था होती है। जैसे मान लो मैंने ये एक एक्स एक्स ले लिया, ठीक है, और इसके अंदर मान लो परमाणु सेट कर रहे हैं, मान लो पहला परमाणु मैंने यहाँ रख दिया। अब दूसरे को क्या करना है अपन को, इन्होंने कहा ना कि दूरी कम से कम हो, तो मैं क्या करता हूँ इसमें चिपका के एकदम रखता हूँ, इससे ज़्यादा तो और क्या होगा, कम दूरी, ठीक है। और इनके बीच में अब ये चिपके हुए हैं, इसका मतलब दूरी भी बहुत ज़्यादा, ये, आ, इसके बीच में जो बल होगा वो भी बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। तो ऐसे आप है वो ऐसे चलते जाओ, एक्स एक्स में जाओ या चाहे वाई में जाओ चाहे जेड में जाओ, किसी में भी जाओ, तो वहाँ पे अपने पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक विमीय निविड़ संकुलन हो जाएगा, वन डी हो जाएगा। समझ में आ गई ना बात ये। जैसे ये देखो अपने पास ऐसी जो व्यवस्था होगी ना, जैसे मान लो ये एक्स एक्स में हो गया, ऐसे वाई में हो जाएगा, ठीक है, ऐसे जेड में हो जाएगा, तो किसी भी एक में आप ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे मैंने जैसे इसको ले लिया इस एक्स में, तो एक परमाणु दो परमाणुओं को टच कर रहा है, तो इसकी समन्वय संख्या कितनी हो जाएगी बताओ। हम्म, इसकी अपने पास समन्वय संख्या कितनी हो जाएगी, इसकी समन्वय संख्या अपने पास होगी दो, ठीक है, यानी कि एक परमाणु क्या करेगा अपने पास दो बगल बगल वाले परमाणु को टच करेगा, तो समन्वय संख्या दो हो गई, ठीक है। अब आते हैं अपने पास द्विविमीय पे, यानी एक्स और वाई दोनों के अंदर अपन को सेटल, सेटलमेंट करना है, तो दो हो गए इसके तरीके, एक तो वर्ग वाला है और एक षटकोणीय वाला है।
ठीक है, ये हो गया अपने पास टू डी वर्ग, ये टू डी षटकोणीय निविड़ संकुलन। तो इनको दोनों को साथ में देख लेते हैं। ठीक है, द्विविमीय वर्ग निविड़ संकुलन में क्या होता है कि जैसे मान लो ये परमाणु आपने क्या किए, वन डी वाले उठा लिए, ठीक है, ये अपने पास एक विमीय वाले परमाणुओं की व्यवस्था हो गई। ठीक है, अब आप क्या करो, इन्हीं इसी को सेम कॉपी करते हुए नीचे लेके आ जाओ, तो ये टू डी में बन जाएगा ना भाई। अब ये एक्स में भी है और वाई में भी आगे बढ़ रहे हैं अपने, ठीक है, और एक दूसरे के एकदम ये है कि एक सीध में लेके आनी है, जैसे ये परमाणु एक सीध में हो गई। ठीक है, तो ये वाली जो व्यवस्था बैठेगी ना, इस व्यवस्था को आप क्या बोलोगे, द्विविमीय वर्ग निविड़ संकुलन बोलोगे। इसमें एक परमाणु देखो चार परमाणुओं को टच कर रहे हैं। ठीक है, तो ये अपने पास समन्वय संख्या इसकी कितनी होगी भाई, समन्वय इसकी संख्या होगी आपके पास चार। ऐसे इसमें देखो, इसमें क्या होगा कि ये अपने पास एक विमीय वाली इस रेखा को उठा लो पूरा का पूरा, फिर उसके बाद जो बीच में आपको ये जगहें दिख रही है ना, बीच में जो गड्ढे हो रखे हैं उसके बीच में अपन को परमाणु रखने हैं। भाई दो तरीके हो सकते हैं, एक तो इसके या तो एकदम सीधे में रखो और दूसरा क्या हो जाएगा कि अपने यहाँ पे क्या कर दें, इनके गड्ढों के बीच में है वो परमाणुओं को ऐसे सेट करते जाए। तो ये दो ही तरीके हो सकते हैं अपने पास, तो ऐसे अपने पास ध्यान में रखना है। अब अगर एक परमाणु को कंसिडर करो तो ये देखो एक दो तीन चार पाँच और छः, छः परमाणु को टच कर रहा है। ठीक है, तो इसकी समन्वय संख्या कितनी हो गई अपने पास, इसकी समन्वय संख्या अपने पास हो गई टोटल कितनी, छः हो गई। ठीक है, तो इनको मिलाने पे देखो अपने पास एक षटकोण मिलेगा आपको, इस वजह से इसका नाम क्या रखा गया है, षटकोणीय निविड़ संकुलन। और इसमें अगर आप इसको मिलाओगे तो क्या मिलेगा आपको, एक वर्ग मिलेगा, इसलिए इसका नाम पड़ गया वर्ग निविड़ संकुलन बन गया। जैसे कि यहाँ पे देखो आप इसमें, अगर इसमें आप गौर से देखो तो ये वर्ग निविड़ संकुलन है। ठीक है, इसमें एक्स और वाई दोनों के अंदर क्या हुआ है, परमाणुओं की व्यवस्था हुई है। किसी एक परमाणु को अगर उठाओगे तो उसको देखो अगल बगल से चार परमाणु उसको घेर रखे, चार परमाणु उसको घेर रखे हैं, तो उसको अपन क्या बोल देंगे, समन्वय संख्या कितनी हो गई, चार हो गई। समझ में आ गई। ऐसे इसको देखो, यहाँ पे मैंने क्या किया, ये परमाणु है और इनके बीच में जो हिस्से हैं इनमें अपन ने क्या रखे हैं, परमाणु रख दिए इनको। अब यहाँ पे इस लाल परमाणु को गौर से देखो, ये परमाणु देखो कितने परमाणु को टच कर रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः परमाणु को टच कर रहा है, तो इसकी समन्वय संख्या कितनी हो गई, छः हो गई। अब अपन को क्या पढ़ना है, त्रिविमीय निविड़ संकुलन पढ़ना है। तो इसमें से देखो अपने पास क्या होगा, त्रिविमीय सबसे पहला कौन सा है, वर्ग निविड़ संकुलन है। इसमें आपको क्या करना है, देखो ये जो आपने उठाया है टू डी वाला, ठीक है, इसमें एक्स और वाई पे चले, यानी आपने क्या कर दिया, एक्स के अंदर ये एक्स के अंदर चले, ये वाई के अंदर चले। ठीक है, अब जेड के अंदर चलने के लिए इसको थोड़ी ऊंचाई और दे दो, यानी ऐसे के ऐसे इसके ऊपर ऐसे रखते जाओ, ऐसे कैसे, ठीक है, तो वो आपके पास क्या बन जाएगा, त्रिविमीय वर्ग निविड़ संकुलन तैयार हो जाएगा। समझ में आ गई ना बात ये। तो ये यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा त्रिविमीय वर्ग निविड़ संकुलन। देखो मैं आपको इसको थोड़ा इमेजिन करवाता हूँ, देखो, ठीक है, जैसे कि अपने पास यहाँ पे देखो, हाँ तो देखो यहाँ पे अपने पास जैसे मान लो प्रथम ये है अपने पास लेयर है, ये सबसे पहली मान लो ये है कि अपन ने सतह उठा ली। अब दूसरी में अपन क्या करेंगे, जस्ट इसके ऊपर ऐसी की ऐसी एक और रख दो, ठीक है, और ये परमाणु एक दूसरे की सीध में आने चाहिए ऐसे, ठीक है। तो ये देखो ये सारे परमाणु एक दूसरे के सीधे में आने चाहिए। यहाँ आपने क्या किया, एक्स के अंदर चले, वाई के अंदर और जेड के अंदर, ठीक है, तीनों अक्षों के अंदर चल गए ना। तो यहाँ पे अपने पास ऐसी जो व्यवस्था होगी वो क्या कहलाएगी, त्रिविमीय वर्ग निविड़ संकुलन कहलाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई, यानी कि द्विविमीय वर्ग निविड़ संकुलन की पुनरावृत्ति से और सभी जो सतह होती है उसके हर एक परमाणु एक सीध में आ जाते हैं, ठीक है। तो इस वजह से अपन इसको क्या बोलते हैं, त्रिविमीय वर्ग निविड़ संकुलन बोलते हैं। और यहाँ पे अगर मैं बताऊँ आपको तो देखो जैसी प्रथम सतह है वैसी की वैसी दूसरी, वैसी की वैसी तीसरी, यानी अगर इसको मैं ए अगर मैं बोलता हूँ तो दूसरी सतह भी ए, तीसरी सतह भी ए, भाई एक जैसी तो है सतह, देखो परमाणु एक दूसरे के ऊपर ही तो आ रहे हैं, यानी जैसे पहली लेयर है वैसी दूसरी, वैसी तीसरी, तो इसलिए इसको बोलते हैं ए ए प्रकार का निविड़ संकुलन भी बोलते हैं, ठीक है, या फिर ए ए प्रकार निविड़ संकुलन, आप ऐसे लिख लो, ए ए प्रकार का निविड़ संकुलन, ठीक है, ये चीज़ हो गई। इसमें ए ए प्रकार का पैटर्न आपको प्राप्त हो रहा है, तो ये चीज़ हो गई, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो इस त्रिविमीय वर्ग निविड़ संकुलन की एकक कोष्ठिका क्या है बताओ, ठीक है, एकक कोष्ठिका, भाई आपने ये तो बना लिया, अब ये संकुलन तो आपने कर ही दिया, बस यही अपने पास क्या है, क्रिस्टल लेटिस है, ठीक है, या फिर क्रिस्टल जो जालक है वो आपका यही है। अब क्रिस्टल जालक की सबसे छोटी इकाई कौन सी होगी बताओ। अगर मैं बोल दूं कि बाकी सभी परमाणुओं को एक बार भूल जाओ, इन चार को गौर से देखो, ठीक है, तो ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ऐसे कि ऐसे यहाँ पे आप बाकी सभी को भूल जाओ तो ये एक दो तीन चार, ऐसे ये चार नीचे की तरफ हो गई। तो कौन सी ये एकक कोष्ठिका बना रहे हैं, सरल घनीय या आध घनीय एकक कोष्ठिका का निर्माण कर रहे हैं। यानी यहाँ पर जो एकक कोष्ठिका बनेगी वो कौन सी बनेगी, सरल या फिर अब आप बोल सकते हो आध घनीय एकक कोष्ठिका, ठीक है, एकक कोष्ठिका यहाँ पे बनेगी। ये चीज़ क्लियर है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ तो सरल आद्य घनीय की आपको पता है कि जो संकुलन दक्षता आती है वो कितनी आती है, 52% आती है, ठीक है। और इसके उदाहरण यानी कि कहाँ पर मिलता है ये वर्ग निविड़ संकुलन कहाँ पे मिलता है, तो एस ब्लॉक के जो तत्व हैं आपके पास, ठीक है, एस ब्लॉक के तत्व जैसे सोडियम, पोटेशियम वगैरह, मैग्नीशियम, कैल्शियम, तो एस ब्लॉक के तत्व हो गए, तो उनके अंदर ये पाया जाएगा। समझ में आ गई ना बात ये? तो ये चीज़ का आप ध्यान में रखोगे, एस ब्लॉक के तत्व में ये त्रिविमीय वर्ग निविड़ संकुलन मिलता है। जैसे कि सोडियम बहुत कच्चा होता है, ठीक है, बहुत अपने पास नरम धातु होती है, जिसको चाकू की सहायता से भी काटा जा सकता है। उसको क्यों काटा जाता है, क्योंकि अपने पास यहाँ पे क्या है, त्रिविमीय निविड़ वर्ग निविड़ संकुलन का यहाँ पे निर्माण एस ब्लॉक के तत्व करते हैं, जिसमें देखो संकुलन दक्षता क्या होती है, बहुत कम होती है, 52% आती है, ठीक है। तो ये चीज़ होगी, यानी उसके अंदर अधिकतम भाग क्या होता है कि अधिकतम नहीं, मतलब आप उसको 48% अपने पास क्या होता है, आधे से थोड़ा सा कम खाली स्पेस है, खाली जगह पड़ी है, तो इसलिए क्या होता है कि वो आपके जल्दी से क्या होता है, मतलब नरम धातु होती है और जल्दी से कट जाता है वो, ये चीज़ हो गई। अब अपन को यहाँ पे आगे पढ़नी है त्रिविमीय षटकोणीय और त्रिविमीय घनीय निविड़ संकुलन। तो इन संकुलों को पढ़ने से पहले आपको रिक्तियों के बारे में जानकारी होनी ज़रूरी है। तो पहले अपन पढ़ेंगे रिक्तियाँ, बाद में इन दो पे वापस आएंगे, ठीक है। तो पहले आप ये देख लीजिए, उसके बाद अपन आगे चलते हैं। हाँ, तो अब अपने आगे पढ़ते हैं रिक्तियों के बारे में, ठीक है। तो देखो क्या होती है रिक्तियाँ। हाँ, रिक्तियों का मतलब हो गया जब आप निविड़ संकुलन करवाते हो तो बीच में कुछ खाली जगहें बच जाती है और उन्हीं को ही आप क्या बोलते हो, रिक्तियाँ बोलते हो। समझ में आ गया ना। निविड़ संकुलन जब भी होता है तो परमाणुओं के मध्य क्या होता है कि खाली जगह छूट जाती है, उसी को ही आप क्या बोलते हो, यहाँ पे रिक्तियाँ बोलते हो। अब मैं यहाँ पे अगर क्लियरली बात करूँ तो रिक्तियाँ अपने पास होती है दो प्रकार की, सॉरी रिक्तियाँ अपने पास कितनी प्रकार की होती है, चार प्रकार की होती है, दो नहीं होती, चार। तो यहाँ पे सबसे पहला जो इसका प्रकार है रिक्तियों का वो है त्रिकोणीय रिक्ति, ठीक है। क्या है, त्रिकोणीय रिक्ति। फिर अपने पास आती है चतुष्फलकीय रिक्ति, ठीक है। कौन सी आती है, चतुष्फलकीय रिक्ति। उसके बाद आती है अपने पास क्या, अष्टफलकीय रिक्ति। और अष्टफलकीय रिक्ति के बाद अंतिम प्रकार की कौन सी होती है, घनीय रिक्ति आती है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई अपने पास। तो ये चार प्रकार की रिक्तियों का वर्गीकरण अपन ने कर लिया, ठीक है। अब इन चारों को अपन पढ़ते हैं, क्या होती है ये, कहाँ मिलती है। हाँ देखो, त्रिकोणीय रिक्ति। त्रिकोणीय रिक्ति कब बनती है, जब आप एक परमाणु ये लो और दो परमाणु आप इस प्रकार से ले लो, यानी दो परमाणुओं के बीच में जो खड्डा होगा उसमें आप जब दूसरा परमाणु डालोगे तो यहाँ देखो बीच में खाली जगह छूट गई ना छोटी सी, इसको आप क्या बोलते हो, त्रिकोणीय रिक्ति बोलते हो, ठीक है। ये हो गई त्रिकोणीय रिक्ति। ये चीज़ समझ में आ गई भाई, ये आपके क्या हो गई, त्रिकोणीय रिक्ति हो गई। हाँ, अगर इसकी स्थिति की बात करें ये कहाँ पर मिलेगी, तो ये आपकी मिलती है प्रथम सतह पे। और किसकी प्रथम सतह पे, जो आपने अभी पढ़ा था, आ, आप बोल सकते हो कि टू डी वर्ग में, सॉरी वर्ग में क्या, इसमें षटकोणीय में, तो इसकी प्रथम सतह हो गई, या फिर थ्री डी षटकोणीय पे मिलेगा, ठीक है, और थ्री डी घनीय में। तो इन सभी की प्रथम सतह पे क्या होती है, ये त्रिकोणीय रिक्ति पाई जाती है, ठीक है। अब अगला मेरा ये सवाल रहेगा कि ये रिक्ति है, ठीक है, इस रिक्ति पर कम से कम इस रिक्ति पर कम से कम किस आकार का परमाणु रखा जा सकता है, ठीक है, इस रिक्ति पर कम से कम किस आकार का परमाणु रखा जा सकता है, तो उसको अपन बोल रहा हूँ मैं आर वी, ठीक है भाई, जो परमाणु रखना है उसकी त्रिज्या मान ली आर वी है, ठीक है, वो बराबर होता है अपने पास किसके, जीरो पॉइंट एक सौ पिचपन आर एटम, ठीक है, या फिर परमाणु बोल सकते हो आप। तो ये चीज़ हो गई, यानी आर रिक्ति बराबर जीरो पॉइंट एक पाँच पाँच गुणा आर क्या हो जाएगा परमाणु, यानी इस पे इस आकार का परमाणु रखा जा सकता है। समझ में आ गई, ये न्यूनतम मान है इसका। फिर आ जाओ अपने पास चतुष्फलकीय रिक्ति, ये कब बनती है, देखो ये तब बनती है जब अपन क्या करते हैं, त्रिकोणीय रिक्ति के ऊपर एक परमाणु रख दें, ठीक है, ऊपर की तरफ रख दो या नीचे की तरफ रख दो, तो वहां पे आपके क्या होगा, एकदम बीच में यहाँ, मतलब ये क्या होगा, जब आप अंदर की तरफ देखोगे तो यहाँ पे आपके क्या मिलेगी, चतुष्फलकीय रिक्ति मिलेगी, ठीक है, चतुष्फलकी, चतुष्फलकीय रिक्ति मिलेगी आपको। तो ये रिक्ति आपको प्राप्त हो गई। अब बात आती है कि इसकी स्थिति की, कि कहाँ पर ये रिक्ति पाई जाती है, ठीक है, तो ये आपको बताएंगे। देखो ये तो हो गई त्रिकोणीय रिक्ति, ठीक है, ये जो आपको बीच में दिख रही है ना, ये तो त्रिकोणीय रिक्ति हो गई। इस त्रिकोणीय रिक्ति के ऊपर जब एक परमाणु रखूंगा तो नीचे से आपको यहाँ पे क्या दिखेगा, ये चतुष्फलकीय रिक्ति दिखेगी। इस चतुष्फलकीय क्यों बोला, चार फलक होती है, केंद्र मिलाओगे तो एक तो ये हो गया फलक, ठीक है, एक फलक ये हो गया दो, एक फलक ये हो गया तीन, और एक ये नीचे का फलक हो गया चार। चार फलक प्राप्त होते हैं, इस वजह से इसको क्या बोलते हैं, चतुष्फलकीय रिक्ति बोलते हैं, ठीक है। ये जो नीचे आपको रिक्ति दिख रही है यही होती है चतुष्फलकीय रिक्ति। अंदर की तरफ देखो खाली जगह दिख रही होगी आपको अंदर की तरफ, वो है। अब यहाँ से देखने से आपको पीछे का बैकग्राउंड नजर नहीं आएगा, ठीक है, यानी कि इस रिक्ति के अंदर से जब आप देखोगे ना तो आपको क्या होगा, ये परमाणु देखो आपको बीच में ढक लिया ना, तो इसका बैकग्राउंड आपको पीछे का नजर नहीं आता। जैसे मान लो बोर्ड नजर आ रहा है क्या इसके अंदर से देखने से, नहीं आ रहा, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो चतुष्फलकीय रिक्ति ये होती है अपने पास। अब अगर स्थिति की बात करें तो स्थिति क्या होती है इसकी मैं बताता हूँ। देखो जो अपने पास अंतःविकिरण होता है, ठीक है, यानी इस कोने से लेके उस कोने तक का जो अपने पास ये विकिरण होगा, ठीक है, इस विकिरण के कोने से, इस विकिरण के कोने से डी बटे चार दूरी पे, ठीक है, डी बटे चार दूरी पे। अब आप बोलोगे डी क्या है, तो डी है अंतःविकिरण, अंतःविकिरण की लंबाई आप बोल सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई, यानी अंतःविकिरण की ये पूरी जो टोटल लंबाई है ना ये डी है, ये चीज़ हो गई। तो कोनों से डी बटे चार दूरी पे आपको क्या मिलेगी, चतुष्फलकीय रिक्तियाँ मिलेगी। ऐसे यहाँ से आप आ जाओ डी बटे चार दूरी पे, तो यहाँ पे चतुष्फलकीय रिक्तियाँ मिलेगी। यानी एक विकिरण पे क्या है, दो चतुष्फलकीय रिक्ति, टेट्राहेड्रल वॉइड दो है, ठीक है। तो दो चतुष्फलकीय रिक्तियाँ यहाँ पे, तो टोटल अपने पास कितनी होते हैं, अपने पास विकिरण चार होते हैं, एक पे दो है तो टोटल कितनी हो गई, आठ। यानी एफ सी सी के अंदर, ठीक है, यानी एफ सी सी के अंदर ये जिसको आप क्या बोलते हो, फलक केंद्रिक, ठीक है। तो फलक केंद्रक जो एक कोष्टिका होती है ना, उसके अंदर अपने पास क्या होते हैं, आठ चतुष्फलकीय रिक्तियाँ होती है। समझ में आ गई ना बात ये? तो आठ चतुष्फलकीय टोटल रिक्तियाँ होती है। अब कोई कहेंगे एच सी पी में कितनी होगी, ठीक है, एफ सी सी के अंदर कितनी है आठ, यानी फलक केंद्र के अंदर कितनी है आठ है, तो षट कोणीय पे कितनी होगी, ठीक है, तो षट कोणीय पे कितनी होगी वो आप उनको बात करनी है। तो षट कोणीय पे कितनी होगी बताओ। इसके लिए आप एक फॉर्मूला ध्यान में रखो, एच सी पी बराबर क्या होता है तीन बटा दो एफ सी सी होता है। तो बस ये इतना ध्यान में रखो, आपके पास चाहे चतुष्फलकीय रिक्ति निकालनी हो चाहे अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या निकालनी हो, आप आराम से निकाल सकते हैं। एच सी पी बराबर तीन बटा दो एफ सी सी। देखो एफ सी सी यानी फलक केंद्र के अंदर कितनी है ये आठ, तो तीन बटा दो गुणा आठ तो कितना हो जाएगा चार, चार गुणा तीन कितना हो गया बारह, यानी एच सी पी के अंदर कितनी होगी बारह चतुष्फलकीय रिक्तियाँ होगी। अब आप बोलोगे एच सी पी है क्या? एच सी पी ये है जो अभी अपन ने ये बताया था, षटकोणीय जो अपने पास एक एक कोष्टिका बनाई थी ना, वो है अपने पास। तो इसी को ही अपन क्या बोलते हैं एच सी पी बोलते हैं। और एफ सी सी को तो आपको पता ही होगा, सभी परमाणु कोणों पे और फलक के केंद्रों पे, ठीक है। तो उसमें अपने पास कितनी होगी आठ चतुष्फलकीय रिक्तियाँ होगी और एच सी पी में कितनी होगी बारह होगी। ये चीज़ समझ में आ गई ना। और अगर आपसे पूछे कि चतुष्फलकीय रिक्ति पे कम से कम किस आकार का परमाणु रखा जा सकता है, तो वो हो जाएगा आर वी, यानी कि रिक्ति का आकार बराबर होता है जीरो पॉइंट दो सौ पच्चीस गुणा आर परमाणु, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो कम से कम किस आकार का रखा जा सकता है, तो यहाँ पे जो न्यूनतम मान है इसका आर वी यानी कि रिक्ति की जो आकार है वो जीरो पॉइंट दो दो पाँच गुणा आर रेडियस होगी। ये आर अपने पास रेडियस होगी किसकी, रेडियस यानी त्रिज्या होगी किसकी, परमाणु की, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। तो इस आकार का अपने पास क्या होता है, परमाणु चतुष्फलकीय रिक्ति पर रखा जा सकता है। अब आ जाओ अष्टफलकीय पे। अष्टफलकीय कैसे बनता है, देखो अगर आपने देखो एक व्यवस्था ये ले ली त्रिकोणीय जो आपने रिक्ति बनाई थी वो व्यवस्था ले ली, अब इसको उल्टा कर दो भाई, दो परमाणु नीचे थे एक ऊपर था, अब दो ऊपर कर दो और एक नीचे की तरफ कर दो, ठीक है। तो बीच में आपके पास क्या मिलती है, ये अष्टफलकीय रिक्ति मिलेगी, ठीक है। कंफ्यूज हो गए हो गए मैं बताता हूँ आपको, सिंपल सा ध्यान में रखो, ऐसे एक तारा बना दो, ठीक है। तारा बनाने पे बीच पे आपको क्या मिलेगा, ये अष्टफलकीय रिक्ति मिलेगी। भाई तीन परमाणु ये हो गए, ठीक है। अगर मान लो इसके नाभिक में उठा लूँ तो तीन ये हो गए और ये तीन ऐसे मैंने लगा दिए, तो अष्टफलकीय रिक्ति तैयार हो जाएगी आपके पास, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। अब बात आती है स्थिति की। तो स्थिति कहाँ कहाँ पर होती है, तो एक तो भुजा के केंद्र पे होती है, भुजा के मध्य भाग में आप बोल सकते हो, ठीक है, मध्य पर। और साथ में क्या होती है कि एक होती है केंद्र पे, ठीक है, केंद्र भाग पे, ये चीज़ होगी। केंद्र किसका, एक कोष्ठिका का, ठीक है। तो भुजा के मध्य भाग पर होती है। अब भुजा है, ठीक है, भुजा टोटल कितनी होगी भाई, चार तो ऊपर वाली हो गई, चार नीचे वाली आठ और चार ये हो गई ऐसे। समझ में आ रही है ना मेरी बात? ये भुजा टोटल कितनी होती है एक कमरे के अंदर, ठीक है भाई, चार तो भुजाएं वो ले लो, एक दो तीन चार ये हो गई, ठीक है, पाँच छः सात और आठ, ठीक है, और चार ये नीचे वाली हो गई भुजाएं, तो टोटल कितनी हो गई, बारह भुजा हो गई, ठीक है। अब बारह भुजा हो गई, और उस पर अपने पास क्या होगा, एक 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 भुजा पे क्या होगा, एक अष्टफलकीय रिक्ति आएगी, ठीक है, पर उसका पूरा भाग नहीं आएगा। अपन ने पढ़ा था ना कि अगर अपने पास भुजा पे कोई भी चीज़ आ रही है तो उसका कितना भाग आता है, एक बटा चौथाई, ठीक है, यानी एक चौथाई भाग आएगा, ठीक है, एक बटे चार भाग आएगा। और केंद्रीय भाग में क्या होगा, एक अष्टफलकीय रिक्ति और पूरी की पूरी आएगी वो तो फिर, ठीक है, तो ये चीज़ होगी। तो टोटल कितनी होगी अपने पास बताओ, ये काट दो, तीन चौक बारह प्लस एक तो कितनी हो गई चार, ठीक है। तो चार क्या होती है अपने पास, अष्टफलकीय रिक्तियाँ होती है, किसके अंदर, एफसीसी के अंदर, यानी फलक केंद्रक के अंदर। और एचसीपी के अंदर निकालनी है तो मान पुट कर दो, तीन बटा दो इंटू चार, तो दो ये कितनी होगी छः, यानी एचसीपी के अंदर कितनी हो जाएगी, छः हो जाएगी, ठीक है। अष्टफलकीय रिक्ति ऐसे बनती है, मैं आपको बताता हूँ, देखो ये देखो, जैसे ये तीन परमाणु है, ठीक है, ऐसे रखे ना, अब इसको क्या कर दो, इसके उल्टे ऐसे क्रम में रख दो, तो ये आपके पास क्या तैयार हो जाएगी, देखो, हाँ ये देखो भाई, एक तो ऐसे था अपने पास दो परमाणु, ये एक ऊपर, अब आपको क्या करना है, दो परमाणु ऊपर लगानी है, एक नीचे लगाना है, बस ऐसे, ठीक है। तो ये अष्टफलकीय रिक्ति बन गई। अब देखो बोर्ड आपको क्लियरली दिख रहा होगा, देखो यहाँ से देख सकते हो आप, आर पार दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बैकग्राउंड दिखता है, जबकि चतुष्फलकीय में पीछे का बैकग्राउंड कुछ नहीं दिखता। तो ये अपने पास क्या होती है, अष्टफलकीय रिक्ति होती है। अगर आपको पूछे अष्टफलकीय रिक्ति पे कम से कम किस आकार का परमाणु रखा जा सकता है, तो किस आकार का रखा जा सकता है, आर वी बराबर जीरो पॉइंट चार एक चार आर परमाणु, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई अपने पास। तो इस आकार का परमाणु है वो अष्टफलकीय रिक्ति पे रखा जा सकता है। फिर यहाँ आ जाओ घनीय एक कोश, ये घनीय रिक्ति में आ जाओ। घनीय रिक्ति कहाँ पे मिलती है, आधे घनीय एकक कोष्टिका में मिलती है। कहाँ पे मिलती है, आधे घनीय एकक कोष्टिका में मिलती है। या फिर अभी आपने जो पढ़ा था, ठीक है, कि त्रिविमीय वर्ग निविड़ संकुलन के अंदर, वहाँ पर भी यही रिक्ति पाई जाती है आधे घनीय, ठीक है। जैसे कि अपने पास ये देख लो, आधे घनीय एकक कोष्टिका ऐसे बनेगी ना भाई, चार परमाणु कोनों पे और ये चार दूसरे कोनों पे हो जाएंगे, तो इसके बीच में जो आपको बड़ा सा छेद नजर आ रहा है उसी को आप क्या बोलते हो, घनीय एकक कोष्टिका बोलते हो, ठीक है। ये चीज़ हो गई, तो ये इसकी स्थिति हो गई। अब अगर मैं बात करूं, स्थिति यही हो गई, और इसमें आ, कम से कम किस आकार का परमाणु रखा जा सकता है, तो आर वी बराबर यहाँ पे होता है अपने पास जीरो पॉइंट सात तीन दो आर परमाणु, तो इस आकार का यहाँ पे परमाणु रखा जा सकता है। तो टोटल चार हो गई, त्रिकोणीय रिक्ति प्रथम सतह पर, चतुष्फलकीय रिक्ति अंतः विकिरण के कोनों से डी बटे चार दूरी पे दो होते हैं, ठीक है। एफ सी सी के अंदर आठ हो जाएंगे, एच सी पी के अंदर बारह, ठीक है। और अष्टफलकीय रिक्ति अंदर अपने पास कहाँ पर होती है, भुजा के मध्य पर होती है और केंद्र भाग पे। भुजा पे अपने पास कितने हो जाएगी टोटल बारह भुजा, एक में क्या होता है एक बटा चौथाई भाग अंदर आता है, बाकी सारा बाहर, और एकदम केंद्र में रहेगा वो तो पूरा ही आएगा। तो यहाँ पे क्या हो गई, एफ सी सी के अंदर चार आ जाएगी, एच सी पी के अंदर छः आ जाएगी। आधे घनीय एक कोष्टिका में घनीय रिक्ति होती है, और ये इनके आकार हो गए, और इन आकारों को भी आपको ध्यान में रखना है। अब अपन चलते हैं और पढ़ते हैं त्रिविमीय षटकोणीय निविड़ संकुलन और त्रिविमीय घनीय निविड़ संकुलन, ठीक है। तो पहले आप ये इतना देख लो, उसके बाद अपन आगे चलते हैं।
तो अब अपने आगे चलते हैं और दूसरे निविड़ संकुलन की तरफ चलते हैं, ठीक है, त्रिविमीय में। तो अब अपन पढ़ रहे हैं त्रिविमीय। आ, सबसे पहले आएगा षटकोणीय निविड़ संकुलन, ठीक है, और साथ में कंपैरिजन करके पढ़ लेते हैं, काम करते हैं। त्रिविमीय घनीय निविड़ संकुलन, ठीक है। तो ये अपने पास हो गए दो प्रकार के निविड़ संकुलन हो गए, इन दोनों के बारे में साथ में पढ़ते हैं। देखो त्रिविमीय षटकोणीय निविड़ संकुलन कब बनता है, देखो आपको सबसे पहली लेयर लगानी है, ठीक है, आपको सबसे प्रथम जो यहाँ पे सतह होगी ना, वो आपको कौन सी लेनी है, वो लेनी है आपको द्विविमीय षटकोणीय निविड़ संकुलन वाली, ठीक है, निविड़ संकुलन वाली। तो ये तो पहले उठा लो, प्रथम सतह तो द्विविमीय षटकोणीय निविड़ संकुलन वाली यहाँ पे आप सतह ले लो, ठीक है। फिर आपको क्या करनी है, द्वितीय सतह लेके आनी है, ठीक है। और द्वितीय सतह में आपको क्या करना है, द्वितीय सतह में आपको क्या करना है, द्वितीय सतह में आपको ये करना है कि यहाँ पे आपको जो त्रिकोणीय, जो आपके पास त्रिकोणीय, आ, रिक्ति बनी थी, कहा था ना प्रथम सतह पे क्या होगी, त्रिकोणीय रिक्तियां बनेगी, तो उन पे आपको क्या रखनी है, परमाणु रखने, ठीक है, उन पे आपको परमाणु रखने हैं। और तीसरी सतह में आपको क्या करना है, देखो प्रथम सतह तो द्विविमीय षटकोणीय निविड़ संकुलन वाली रख दो, ठीक है, अभी जो पहले पढ़ाई थी। और द्विविम, द्वितीय सतह के अंदर क्या करना है आपको, त्रिकोणीय रिक्तियां बनेगी, ठीक है, तो उन पे आपको परमाणु रखने। परमाणु रखने पे आप जब ऊपर से देखोगे तो आपको दो प्रकार की रिक्तियां नजर आएगी, एक तो चतुष्फलकीय और एक अष्टफलकीय, दो रिक्तियां आपको मिलेगी। समझ में आ गई ना बात ये, चतुष्फलकीय और अष्टफलकीय दो रिक्तियां मिलेगी। तृतीय सतह में जो परमाणु आएंगे, अगर उनको आप क्या करते हो, चतुष्फलकीय रिक्तियों पे रखते थे हो, ठीक है, तो जैसी प्रथम सतह थी वैसी तीसरी सतह आएगी, ठीक है। तो आप उसको क्या बोल दोगे, पहली सतह ए, दूसरी बी, फिर वापस ए, फिर बी, फिर ए, फिर बी, ऐसे चलता जाएगा। समझ में आ गई ना बात ये। देखो अभी आपको ये प्रैक्टिकल भी करवा देते हैं इसका। देखो यहाँ पे बताते हैं आपको, देखो हम्म, तो ये मान लो मेरे पास प्रथम सतह है, ठीक है, ये मेरे पास है प्रथम सतह है, और इस प्रथम सतह पे सुनो, इस प्रथम सतह पे जो बीच में आपके पास ये छेद नजर आ रहे हैं, ठीक है, ये कौन से हैं, ये है आपके पास त्रिकोणीय रिक्तियां हैं, ठीक है। और दूसरी सतह पे आपको क्या करना है, दूसरी सतह आपको इन त्रिकोणीय रिक्तियों के ऊपर रखनी है, ठीक है। तो इनके ऊपर रख देते हैं अपने, तो ये मैंने इनके ऊपर ये रख दी, ठीक है। अब ऊपर रखने पे आपके पास क्या होगा, यहाँ पे देखो, हाँ, तो इसमें आपको ऊपर रखोगे ना, तो ऊपर रखने से आपके पास क्या होगी, कुछ तो, एक मिनट रुको, कुछ तो आपको चतुष्फलकीय रिक्तियां दिखेगी और कुछ क्या दिखेगी, अष्टफलकीय रिक्तियां दिखेगी। देखो यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, देखो हालांकि नज़र आए या ना आए मैं आपको बताता हूँ। देखो क्या कैमरे के पास लेके आती हूँ, देखो सुनो, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा होगा कि ये जो आपको रिक्तियाँ दिख रही होगी इसके अंदर से, यहाँ से देखो, ठीक है, इस साइड से देखो, इस साइड से देखने पे आपको क्या दिखेगा, देखो एकदम आर पार है, वो पीछे का बैकग्राउंड नजर आ रहा है। इस रिक्ति से देखो, ऐसे इस रिक्ति से आपको नजर आएगा, ऐसे इस रिक्ति से नजर आएगा। अब नीचे वाली रिक्तियों को देखो, ये आपको क्या बैकग्राउंड नजर नहीं आएगा। तो ऊपर वाली क्या हो गई अपने पास है, अष्टफलकीय रिक्तियाँ हो गई, और नीचे वाली कौन सी हो गई, चतुष्फलकीय रिक्तियाँ हो गई। तो यही मैं बोल रहा था कि आपको क्या होगा, कुछ रिक्तियां चतुष्फलकीय दिखेगी और कुछ अष्टफलकीय। जैसे ऊपर वाली लेयर अष्टफलकीय की दिख रही थी, नीचे वाली चतुष्फलकीय रिक्तियां दिख रही थी। अब आपको क्या करनी है, तीसरी सतह पे चतुष्फलकीय रिक्तियों को भरना है, ठीक है। तो अगर मैं क्या करता हूँ, देखो अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, चतुष्फलकीय रिक्तियों को ढक देता हूँ। चतुष्फलकीय रिक्तियाँ ये है, ये वाली, तो इसके ऊपर मेरे को परमाणु लगाने हैं, यानी यहाँ पे, ठीक है। तो इस जगह पे अगर मैं परमाणु लगाता हूँ, ठीक है, एक मिनट, हाँ जी, तो मैंने यहाँ पे चतुष्फलकीय, ये देखो यहाँ पे जो चतुष्फलकीय रिक्तियाँ थी उसके ऊपर मैंने लगा दिया, समझ में आ गई ना बात ये। तो यहाँ पे देखो ये और ये परमाणु देखो एक सीध में आ गए हैं, ठीक है, ये और ये परमाणु एक सीध में आ गए ना भाई, बात ये, ठीक है भाई। ये इसको आगे की तरफ जब और जाएगा ना तब ये भी क्या होगा, इसके आगे आ जाएगा, इसके आगे। तो प्रथम और ये देखो तृतीय जो अपने पास आ, ये है सतह है वो एक दूसरे के ऊपर आ गई है, एक जैसी बन गई, ठीक है। यानी अगर मैं इसको ए बोलता हूँ तो ये थोड़ी डिफरेंट है, तो ये बी हो गई, ठीक है। और ये क्या है कि ए के जैसे ही है तो इसको भी ए ही नाम दे देंगे अपने, ठीक है। तो ए बी ए बी ऐसा आपको यहाँ पे प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो ये अपने पास तृतीय सतह हो गई। अब इसकी अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि आ, इसकी कोष्टिका क्या होगी, ठीक है, तो इसकी कोष्टिका होती है षटकोणीय, ठीक है। इसकी कोष्टिका क्या होती है, षटकोणीय एक कोष्टिका होती है। षटकोणीय एक कोष्टिका बना के देख लो, ठीक है। ये देखो ये षटकोणीय एक कोष्टिका हो गई अपने पास, ये देखो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा बना के क्लियर कर देता हूँ। देखो छह परमाणु ऊपर होंगे और एक परमाणु बीच में होगा, ऐसे छह परमाणु नीचे होंगे, ठीक है, और एक परमाणु इसमें बीच में होगा और तीन परमाणु एक साथ यहाँ पे रहेंगे बीच में, ठीक है, यानी अंदर रहेंगे। तो यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, देखो ये परमाणु और इसके बार बार क्या छह परमाणु है, तीन चार पाँच छः, और तीन परमाणु यहाँ है, एक दो और ये तीन, और ऐसे अपने पास क्या होगा, एक दो तीन चार पाँच छः, छः परमाणु है। अगर देखो इसको आप प्रथम सतह ए मानते हो तो ये देखो थोड़ी डिफरेंट है तो ये बी हो जाएगी, और ऊपर वाली देखो इसके जैसी है तो ए, तो ए बी ए बी ऐसा पैटर्न आपको प्राप्त होगा। समझ में आ गई ना बात ये, तो ये चीज़ हो गई। अब अगर मैं यहाँ पे संकुलन दक्षता की बात करूँ तो चौहत्तर परसेंट होती है, और किस में ज़्यादा पाई जाती है तो मैग्नीशियम और जिंक के अंदर ये ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखोगे। अब आते हैं त्रिविमीय घनीय का, घनीय निबिड़ संकुलन में। देखो सेम ही है, बस अब आपको क्या करना है, तीसरी सतह पे चतुष्फलकीय न रख के आपको अष्टफलकीय रिक्तियों को भरना है, ठीक है। तो पहली सतह और तीसरी सतह होगी ना वो एक जैसी नहीं होगी, ठीक है, तो इसलिए इसको अपन क्या बोलते हैं, A B C A B C, ऐसा प्रकार का पैटर्न आपको मिलेगा, ठीक है। जैसा कि इसमें देखो आप, हाँ, तो अगर इसमें आपको मैं दिखाऊं तो इस बार आपको अष्टफलकीय रिक्तियां भरनी है, तो मैंने इस बार क्या कर दिया, अष्टफलकीय रिक्तियों पे परमाणुओं को रख दिया, ठीक है। ये देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, एक तो सेट नहीं हो रहा ना, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये ऊपर वाली अष्टफलकीय जिससे बैकग्राउंड आपको नजर आ रहा है, ठीक है। तो बैकग्राउंड जिनसे नजर आ रहा है ना वो अष्टफलकीय है, और जिनसे नहीं आ रहा वो चतुष्फलकीय है। चतुष्फलकीय पे परमाणु रखने पे तो ये है षटकोणीय वाली, और अगर आप क्या कर देते हो इन अष्टफलकीय रिक्तियों पे क्या करोगे, ये आपने अगर सतह को रख दिया तो आपके पास से ऐसा कुछ पैटर्न मिलेगा, ठीक है। अब ये देखो एक दूसरे के सीधे में नहीं आ रही, ये कुछ और बन रही है, ये कुछ और बन रही है, ये कुछ और बन रही है, ठीक है। तो ये हो गई ए, ये बी, और ये, ये भी क्या है अलग है, तो ये सी हो गई। तो ऐसे अपने पास क्या मिल जाएगा, ये A B C A B C प्रकार का पैटर्न मिल जाएगा। यहाँ पर भी संकुलन दक्षता चौहत्तर परसेंट होती है, ठीक है। एकक कोष्ठिका यहाँ पे कौन सी होती है, एकक कोष्ठिका फलक केंद्रक होती है, ठीक है, फलक केंद्रित, ठीक है। तो फलक केंद्रक होती है यहाँ पे, ध्यान रखोगे आप, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। तो फलक केंद्रक यहाँ पे एकक कोष्ठिका आपको नजर आती हुई दिखाई देगी। उदाहरण की अगर बात करें तो यहाँ पे आपके गोल्ड, सिल्वर, ठीक है, और कॉपर, ये इसके मुख्यतः उदाहरण आते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। पहले आप ये इतना देख लीजिए सही ढंग से, और समझ में नहीं आया तो एक बार रिकेप करके देख लो, ठीक है, समझ में आ जाएगा। तो ये चीज़ है आपके पास, ये कि मैं दोहराने का समय नहीं ना, अब बार बार दोहराते रहेंगे उसी चीज़ को तो मज़ा नहीं आएगा। तो आप क्या करो, वीडियो भी लंबा बन जाएगा, पीछे जाओ, पीछे जाके वापस आप देख सकते हो, वीडियो में ये एक फ़ायदा है ना। तो ये चीज़ हो गई। तो अब पहले आप ये इसको इतना देख लो, उसके बाद है वो अपना आगे चलते हैं। तो नोट कर लीजिए।
तो अब अपने आगे चलते हैं और पढ़ते हैं एकक कोष्टिका का घनत्व, ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आता है आपके न्यूमेरिकल, ठीक है। तो घनीय एकक कोष्टिका का घनत्व, ठीक है। अब घनत्व निकालना है। देखो छोटी क्लासों से पढ़ते आ रहे हो और इलेवंथ के अंदर भी पढ़ा होगा कि घनत्व क्या होता है, अपने पास द्रव्यमान बटा आयतन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो घनत्व किसका निकाल रहे हो, कोष्टिका का, तो द्रव्यमान कोष्टिका का लेगोगे और आयतन भी क्या लोगे, इसी कोष्टिका का। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो हम तो देखो ये अपन जानते ही हैं कि देखो माना अपन ने कि कोष्टिका की भुजा लंबाई कितनी है, भुजा लंबाई मान लो कितनी है, ए है, तो आयतन कितना हो जाएगा बताओ, आयतन हो जाएगा ए क्यूब, ठीक है। आयतन ए क्यूब अपने पास हो गया। अब अपन ज्ञात करना है द्रव्यमान, ठीक है, तो द्रव्यमान अपन को ज्ञात करना है। अच्छा, अपन को ये मान लेते हैं कि प्रति कोष्टिका में, प्रति कोष्टिका में परमाणु की संख्या मान लो अपने पास कितनी है, जेड है, ठीक है, जो कि अपन निकाल रहे थे आधे घनीय के लिए एक, फलक के लिए चार, अंत के लिए दो, तो वैसे हो गया, तो मैंने जेड मान लिया, ठीक है। अच्छा मेरे को बताओ मोलर द्रव्यमान है या फिर मोलर भार होता है ना, वो क्या होता है? जैसे बोलते हैं ना ऑक्सीजन का सोलह ग्राम मोलर भार है, इसका क्या मतलब होता है, एक ऑक्सीजन का सोलह ग्राम थोड़ी है, वरना तो फिर आपको परमाणु दिखता, ठीक है। तो वो कितने का होता है, वो एवोगैड्रो एवोगाद्रो जो संख्या होती है ना उसके बराबर होता है, यानी छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस परमाणुओं का वो क्या होता है, भार होता है। इसका मतलब मोलर भार बराबर क्या होता है, छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस गुणा एक परमाणु का क्या हो जाएगा अपने पास, एक परमाणु का द्रव्यमान, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ गई। हाँ, अब देखो मोलर भार अपने पास मान लो एम एम से मैं इसको दर्शा रहा हूँ, ठीक है, ये एन ए हो गया और एक परमाणु का भार ये मान लेते हैं। तो एक परमाणु का भार कितना होगा बताओ, एक परमाणु का भार आएगा एम एम बट्टा कितना हो जाएगा, एन ए हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई, ये एक परमाणु का आ गया। अपने पास कितने परमाणु है, जेड, ठीक है। तो अपने पास यहाँ पे जो टोटल द्रव्यमान आएगा एक एक कोष्टिका का वो कितना जाएगा, वो हो जाएगा अपने पास एम एम बटा एन ए इंटू जेड, ये द्रव्यमान आ गया। तो घनत्व कितना हो जाएगा, डी से मैं इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ घनत्व को, द्रव्यमान कितना है एम एम इंटू जेड बटे एन ए इंटू क्या हो जाएगा अपने पास आयतन, आयतन कितना रहा ए क्यूब, तो ये हो गया अपने पास, ठीक है। जहाँ पे एम एम मोलर बार है, जेड प्रति को एक कोष्टिका के अंदर क्या हो जाएगा, परमाणु की संख्या, एन ए एवोगाड्रो संख्या है और ए अपने पास क्या हो गया, कोष्टिका की भुजा की लंबाई हो गई, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो पहले आप इस चित्र को देखिए, हाँ तो अब अपने आगे देखो, ये समझ में आ गया ना घनत्व वाला कंसेप्ट। अब आ जाओ त्रिज्या अनुपात पे, ठीक है। हाँ तो त्रिज्या अनुपात क्या होता है, देखो त्रिज्या अनुपात का मतलब हो गया अपने पास, पहली बात ये आयनिक यौगिकों के लिए परिभाषित है, ठीक है। आयनिक में दो होते हैं, आपको पता होगा, धनायन और ऋणायन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, धनायन और ऋणायन की त्रिज्या का जो अनुपात होता है ना, उसी को त्रिज्या अनुपात बोलते हैं, ठीक है। यानी कि त्रिज्या अनुपात ये कितना हो जाएगा अपने पास, धनायन की त्रिज्या बटा ऋणायन की त्रिज्या, ये हो जाएगी, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, देखो ये मैंने लिख दी क्या, परिसर लिख दी, ठीक है, किसका ये, त्रिज्या का, ठीक है, त्रिज्या अनुपात का परिसर यहाँ पे मैंने लिख दिया। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिक्ति का प्रकार, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा अपने पास समन्वय संख्या आ जाएगी उसकी, ठीक है, किसकी, रिक्ति की। तो परिसर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखो सबसे पहले आपके परिसर शुरू होता है जीरो पॉइंट एक सौ पचपन से लेके और जीरो पॉइंट दो सौ पच्चीस तक। तो अगर ये आपके क्या आ रहा है, किसी भी यौगिक के अंदर अगर त्रिज्या अनुपात जीरो पॉइंट एक पाँच पाँच से लेके जीरो पॉइंट दो दो पाँच तक आ रहा है, तो वहाँ पे वो रिक्ति होती है, वो कौन सी होती है, त्रिकोणीय होती है, और त्रिकोणीय रिक्ति के लिए समन्वय संख्या तीन होगी, ठीक है। अगर त्रिज्या अनुपात जीरो पॉइंट दो दो पाँच से लेके और जीरो पॉइंट चार एक चार के बीच में आ रही है, तो ये हो जाएगी चतुष्फलकीय, ठीक है, और समन्वय संख्या चार हो जाएगी। फिर अगर जीरो पॉइंट चार एक चार से लेके जीरो पॉइंट सात तीन दो तक आ रही है, तो ये हो जाएगी अष्टफलकीय, ठीक है, और इसकी समन्वय संख्या हो जाएगी छः। और जीरो पॉइंट सात तीन दो से लेके जीरो ये एक तक है, ठीक है, तो एक तक है, तो यहाँ पे आती है घनीय रिक्ति और इसकी कितनी होती है, आठ समन्वय संख्या होती है। तो ये त्रिज्या अनुपात का और घनत्व का कंसेप्ट हो गया, ठीक है। तो बाकी है वो जो छोटे मोटे टॉपिक है, थ्योरेटिकल है, वो आप खुद से पढ़ लेना। बाकी है वो अपन क्या करेंगे, अब क्वेश्चन बचते हैं जो कि आपको असाइनमेंट अपने यहाँ पे मिल जाएंगे डिस्कॉर्ड पे, तो वहाँ से आप जाइएगा, वीडियो अपलोड होने के बाद वहाँ पे अपन ये असाइनमेंट वगैरह नोट्स वगैरह अपलोड कर देंगे, तो नोट्स पढ़ के और बाद में उन असाइनमेंट के क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा। साठ क्वेश्चन है, आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वहाँ पे आपके बैठ के और जितने भी डाउट होंगे वहाँ पे अपन सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर अपन लेके आएंगे विलयन पे, तो तब तक के लिए पढ़ाई करते रहे। Jai rajasthan।